Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 30th of December 2022. तो गाइस आज है तारीख 30 दिसंबर 2022 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है कोसोवो को, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2011 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, क्या बोलता है, हमारे भारतीय संविधान में आपको फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। जब हम बात करते हैं फंडामेंटल ड्यूटी की, तो यहाँ पर 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हमारे संविधान के अंदर मेंशन की गई हैं। तो उन 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में अगर आपको पता होगा तो बहुत आराम से इस क्वेश्चन का आंसर आप दे पाओगे। क्वेश्चन ये बोलता है कि नीचे जो ऑप्शन के अंदर चार अलग अलग ड्यूटीज़ दी गई हैं ना, इन ड्यूटीज़ में से कौन सी एक ऐसी ड्यूटी है जो कि फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है। ऑप्शन ए बोलता है to vote in public elections, option number B to develop the scientific temper, option number C to safeguard public property, या फिर option number D to abide by the constitution and respect its ideals. तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो थंबनेल में मैंने मेंशन कर रखा है कि इस देश में जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं इनको एक साल की छुट्टी दी जाएगी और 50% सैलरी मिलती रहेगी। लेकिन जो छुट्टी दी जाएगी ना, उसके पीछे यहाँ पर एक पर्पज़ है। वो पर्पज़ क्या है उसको यहाँ पे समझना होगा। यहाँ पे हम कौन से देश की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यूएई की। तो यूएई को लेकर पिछले कुछ समय में लगातार ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे अलग अलग न्यूज़पेपर की कटिंग्स ये नज़र आएंगी। हिंदुस्तान टाइम्स ने, लाइव मिंट ने ढेर सारे आर्टिकल्स, इवन यहाँ पर यूएई का जो अखबार है खलीज टाइम्स, उनकी साइट से भी यहाँ पर ये मेंशन किया गया है। जैसा आप देख पाओगे, this country is giving government employee one year paid leave to start business. अब आप पर्पज़ भी समझ गए होंगे। तो ये जो एक साल की छुट्टी दी जा रही है ना, इसके पीछे का पर्पज़ है बिजनेस, ताकि इन लोगों को एक तरीके से बिजनेस के अंदर ज़्यादा उतारा जा सके। तो क्या है पूरा का पूरा एक कॉन्सेप्ट यूएई का, आओ इसको थोड़ा डिटेल से समझते हैं।
तो यहाँ की सरकार ने देश में ट्रेड को यानी कि व्यापार को बढ़ावा देने के लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया और इसके मुताबिक अगर हम देखें तो ऐसे क्या होगा, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं अगर वो लोग खुद का बिजनेस करना चाहते हैं तो उनको एक साल की छुट्टी दी जाएगी, वो एक साल की छुट्टी ले सकेंगे और उन्हें आधी सैलरी मिलती रहेगी। ये कॉन्सेप्ट सबसे पहली बार यूएई ही लेकर आ रहा है, ऐसा खुद यहाँ पर यूएई की साइट से मेंशन किया गया है। और आप देखोगे दुनिया में इस तरीके का पहला कॉन्सेप्ट यूएई ने यहाँ पर रख दिया है। अब हो क्या रहा है, सरकार ने एक चीज़ यहाँ पे साफ-साफ बताई है कि ये जो एक साल की छुट्टी दी जा रही है ना, इस दौरान यहाँ पे आधी सैलरी तो उनको देते रहेंगे, लेकिन जो भी ये लीव होगी, लीव देने या लेने का जो भी यहाँ पर काम होगा, जो भी फैसला होगा, वो सब यहाँ पर उस डिपार्टमेंट के चीफ का होगा जिस डिपार्टमेंट में वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय काम कर रहा होगा। लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशंस वगैरह होंगी, वो कंडीशंस वगैरह रखी जाएंगी और उसके बेसिस पर यहाँ पर उस व्यक्ति को जो छुट्टी है वो दे दी जाएगी। अगर वो चाहता है, वो चाहता है कि हाँ मेरा खुद का बिजनेस हो, तो एक साल का लीव उसको दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर अप्लाई करने के लिए कोई वेबसाइट पर लॉगिन करना होगा और उसके बाद यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो पूरी तरह से फाइल होगा। अब यूएई की गवर्नमेंट का कहना यहाँ पर यह है कि हम चाहते हैं कि यूएई के जो यूथ हैं, जो नौजवान हैं, वो बेसिकली एंटरप्रेन्योरशिप के लिए तैयार हो सकें और हम चाहते हैं कि ढेर सारा बिजनेस यूएई के अंदर बढ़ता हुआ नज़र आए, हम लोगों को जॉब्स प्रोवाइड करवाएं और ये सारी चीज़ें हमारी इकोनॉमी के अंदर बेहतरीन तरीके से कंट्रीब्यूट करें। तो इस प्रकार का कॉन्सेप्ट यूएई लेकर आ रहा है, जिस वजह से ये लगातार न्यूज़ में बना हुआ है, जैसा कि अभी मैंने आपको ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल्स दिखाए हैं और इसी के बेसिस पर थंबनेल भी आपने डिस्कस कर लिया। आगे आते हैं। देन फ्रंट पेज पर देखोगे तो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी से लिंक कर पाओगे। अब ये आर्टिकल क्या बोलता है, रिमोट ईवीएम के बारे में। जो रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स हैं इनको तैयार किया जा रहा है। अब ये वोटिंग मशीन क्या करेंगी, जो माइग्रेंट वोटर्स होते हैं, अब ये माइग्रेंट वोटर्स कौन से होते हैं, यानी कि मान लो एक व्यक्ति है जो कि इस पर्टिकुलर राज्य में रहता है, ए राज्य में रहता है, लेकिन वो राज्य बी में गया काम करने के लिए या किसी और कारण की वजह से किसी दूसरे राज्य के अंदर वो पहुंचा हुआ है, पढ़ाई की वजह से या काम करने की वजह से, कोई और कारण हो सकता है, तो अपने घर को छोड़कर वो बाहर गया हुआ है। ठीक है, आप ऐसा समझ रहे हो। अब होता क्या है कि आप नॉर्मली देखोगे तो उसके घर के पास अगर उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर अगर वही वोटिंग चल रही है, कोई इलेक्शन आ चुका है, तो वहाँ पे वो वोटिंग नहीं दे पाता, वहाँ पे वो मतदान नहीं दे पाता, उसके लिए उसको वहाँ पर आना पड़ेगा। लेकिन अब यहाँ पर इसी समस्या को दूर करने के लिए रिमोट ईवीएम का कॉन्सेप्ट लेकर आया गया। जो ये रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स होंगी, ये क्या करेंगी, जो भी माइग्रेंट्स हैं, जो भी अपने जो गृह राज्य है, यानी कि एक ऐसा राज्य जहाँ पे उनका घर है लेकिन वहाँ से दूर रह रहे हैं, तो वो लोग भी वहाँ पे दूर रहकर भी वोट दे सकेंगे इस पर्टिकुलर सिस्टम से। तो इस वजह से यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में और इलेक्शन कमीशन ने इस कॉन्सेप्ट के बारे में हमारे सामने सारी की सारी जो बातें हैं वो रख दी हैं। इवन यहाँ पर अभी आप देखोगे तो घर से दूर रहने वाले जितने भी लोग हैं वो वोट कर पाएंगे, लेकिन इसका जो पूरा का पूरा प्रॉपर डेमो है वो 16 जनवरी को स्टार्ट होगा।
अभी यहाँ पर ये चीज़ें लागू नहीं हुई हैं। 16 जनवरी को एक डेमो होने वाला है। डेमो होने के बाद काफ़ी सारा डिस्कशन होगा। इवन यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो आठ नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ और 57 स्टेट पार्टीज़ हैं, इनको बुलाया गया है। साथ में डिस्कशन होगा, फिर उसके बाद में अगर कुछ चीज़ें होती हैं, सही से सब कुछ हो जाता है तो उसको लागू किया जाएगा, तो उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी आप देखोगे इसमें हो क्या होने क्या वाला है, इसको समझ लेते हैं। तो जो भी यहाँ पर रिमोट वोटर होगा, यानी कि अपने घर से जो दूर रह रहा होगा, अब उसको वोटिंग करनी है तो क्या करना पड़ेगा, उसको अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ेगा ऑनलाइन या ऑफलाइन इलेक्शन से पहले। ठीक है ना। अब अपनी जो भी होम कॉन्स्टिट्यूएंसी है, जहाँ पे इलेक्शंस हो रहे हैं, जहाँ पे घर है, तो उसके अंदर ही यहाँ पर अपने आप को ये बेसिकली क्या कर लेगा, अपने आप को रजिस्टर करवा लेगा और सक्सेसफुल वेरिफिकेशन होने के बाद में वो यहाँ पर वोटिंग के लिए एलिजिबल हो पाएगा। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये बोल दी जाती है कि यहाँ पे ये जो मशीन है, इस मशीन के अंदर एक ख़ास बात ये देखने को मिलेगी कि इस मशीन के माध्यम से कई सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ को कवर किया जा सकता है। मतलब यहाँ पर क्या है ना कि आप इस बात को समझना, जो 72 चुनाव क्षेत्र होंगे, यानी कि बहत्तर जो चुनाव क्षेत्र होंगे, इन सब के लिए एक साथ वोट हो सकेगा। तो आप कहोगे अब इसका मतलब क्या है, अभी भी नहीं समझ में आया। तो अगर मैं सिंपल से शब्दों में बताऊँ तो इसमें यहाँ पर यह होगा कि ये जो मशीन है एक ही जगह पर रखकर बहत्तर अलग-अलग चुनाव क्षेत्रों के लिए मतदान कराया जा सकता है इस मशीन के माध्यम से। यही वजह है यहाँ पर, इस वजह से इसको हम लोगों ने multi constituency remote electronic voting machine भी बोला है। ठीक है ना। तो I hope आपको यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट है ये पूरी तरह से क्लियर हो चुका है। अब इसके बारे में आने वाले समय में और ज़्यादा चर्चा होने वाली है। 16 जनवरी को डेमो होगा, उसके बाद 31 जनवरी तक यहाँ पर इसके ऊपर कुछ जो व्यूज़ वगैरह होंगे लोगों के, है ना, लोगों की जो राय होंगी वो यहाँ पर ली जाएंगी, फिर उसके बाद जाकर यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट करने के बारे में चर्चा की जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़ इस आर्टिकल के अंदर बताई गई। ये बेसिकली करंट इशू है। अभी यहाँ पर इसके बारे में ज़्यादा जोर नहीं देना है, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, बस खाली इतनी सी इन्फॉर्मेशन अपने दिमाग में सेट करके रखना। अब करना क्या है, इस आर्टिकल को आपने स्टैटिक पोर्शन से लिंक करना होगा। स्टैटिक पार्ट इसमें क्या है पढ़ने लायक, वो है आपका इलेक्शन कमीशन। ठीक है, अब ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है जीएस पेपर नंबर टू के अंदर पॉलिटी के पोर्शन से लिंक किया जाएगा। इवन यहाँ पर जो लक्ष्मीकांत की बुक है पॉलिटी, तो उस पॉलिटी के अंदर में आपको इलेक्शन कमीशन को लेकर पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो देखने को मिलेगा। तो समझते हैं, आओ मैं आपको बताता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है, इसका काम क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग बहुत सिंपल भाषा में कवर करने वाले हैं। जब हम बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, तो बेसिकली एक ऑटोनॉमस कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है। इसका काम क्या है, जो भी यहाँ पर हमारे इलेक्शंस हो रहे हैं, जो भी हमारे बेसिकली केंद्र सरकार के लेवल पर है ना, राज्य सरकार पर जो इलेक्शंस हो रहे हैं, उनको देखने का काम करता है ईसीआई।
अब देखो इस बॉडी को ना एस्टेब्लिश किया गया है हमारे संविधान के माध्यम से। 25 जनवरी 1950 को हम लोगों ने इस पर्टिकुलर बॉडी को एस्टेब्लिश किया था और उस दिन हम लोग यहाँ पर नेशनल वोटर्स डे की तरह भी सेलिब्रेट करते हैं। इस पर्टिकुलर बॉडी का यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर, इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा हूँ, इसको बहुत ध्यान से सुनना, आप यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हो। इस बॉडी का काम क्या है, कौन कौन से इलेक्शंस को ये कंडक्ट करवाने का काम करता है। लोकसभा के अंदर जो इलेक्शंस हैं, राज्यसभा के अंदर, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के अंदर में, देन उसके बाद में जो प्रेसिडेंट का ऑफिस हो गया, वाइस प्रेसिडेंट का ऑफिस हो गया हमारे देश में, तो इनके लेवल पर जो इलेक्शंस हो रहे हैं उन इलेक्शंस को देखने का काम यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का है। अब आप देख सोचोगे कि ये तो कुछ ही इलेक्शंस हो गए, उसके अलावा जो पंचायत के इलेक्शंस होते हैं या राज्य के अंदर पंचायत के अलावा म्यूनिसिपैलिटीज़ के अंदर इलेक्शंस होता है वो कौन देखता है, तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया नहीं देखता है। ध्यान रखना इस बात को। उन इलेक्शंस को देखने का काम किसके पास में है, उन इलेक्शंस को देखने का काम है, इसके लिए एक सेपरेट स्टेट इलेक्शन कमीशन होता है, ठीक है। तो सेपरेट स्टेट इलेक्शन कमीशन पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज़ के इलेक्शंस को यहाँ पर कवर करता है, उसको यहाँ पर देखने का काम करता है। क्लियर हो गई बात। अब अगर हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करें, हमारे संविधान में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में कहाँ पे चर्चा करी गई है, तो पार्ट 15 के अंदर आर्टिकल 324 से लेकर आर्टिकल 329 तक ये जितने भी आर्टिकल्स हैं इन सब के अंदर इलेक्शन कमीशन के बारे में बताया गया है कि कौन कौन से इलेक्शंस को ये डील करने का काम करता है, कैसे कैसे मैटर्स को ये हैंडल करता है। अब आते हैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, जो हमारे पास में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, मतलब कि इसके अंदर कौन कौन होता है, क्या कौन कौन कैसे कैसे अपॉइंट होता है, वो बातें भी आपको पता होनी चाहिए क्योंकि रिसेंटली ये न्यूज़ में भी था। तो आप देखोगे तो ये जो कमीशन है ना, ये बेसिकली यहाँ पर अगर मैं पहले की बात करूँ तो इसमें एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करता था, केवल और केवल एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करता था इस पूरे बॉडी का, लेकिन हमने इसके अंदर अमेंडमेंट कर दिया। तो इलेक्शन कमिश्नर अमेंडमेंट एक्ट आता है 1989 के अंदर में। उस संशोधन के बाद में आप कह सकते हो ये जो बॉडी है ये मल्टी मेंबर बॉडी बन गई। पहले इसके अंदर एक ही मेंबर हुआ करता था, वही इस पूरे बॉडी को देख रहा था, लेकिन 1989 में जब संशोधन किया गया तो उसके बाद में इसको मल्टी मेंबर बॉडी बना दिया गया। इसमें ढेर सारे मेंबर्स हैं जो कि इस पर्टिकुलर बॉडी को देखते हैं। जैसे इलेक्शन कमीशन के अंदर में आपको चीफ इलेक्शन कमिश्नर देखने को मिल जाएंगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ साथ कुछ और इलेक्शन कमिश्नर्स देखने को मिल जाएंगे। ये बेसिकली यहाँ पर पूरे के पूरे बॉडी को रूल करने का काम करते हैं। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो गए, और आज के समय पर खैर देखो एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं और दो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं जो कि यहाँ पर इस पूरे बॉडी को देख रहे हैं, इसको यहाँ पर आप कह सकते हो हैंडल करने का काम कर रहे हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब इसी में अगर हम देखें राज्य स्तर पर, स्टेट लेवल पर जो होता है ना इलेक्शन कमीशन, इसको मदद मिलती है चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर के माध्यम से। और chief electoral chief electoral officer कौन बन सकता है, जो कि बेसिकली एक आईएएस रैंक ऑफिसर वाला व्यक्ति होगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। लेकिन अभी हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं, तो अभी मैंने आपको बताया कि ईसीआई के अंदर में एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो जाएंगे और दो इलेक्शन कमिश्नर्स हो जाएंगे। ठीक है, तो बात यह आती है कि इनका अपॉइंटमेंट कैसे होता है, इनको कैसे नियुक्त किया जाता है। तो हमारे प्रेसिडेंट ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी इलेक्शन कमिश्नर्स को अपॉइंट करते हैं। क्लियर हो गई बात। और ये जो व्यक्ति हैं इनका एक टेन्योर होता है, यानी फिक्स टाइम पीरियड होता है, वो है छः साल का। ये या तो छः साल तक ये लगातार सर्व कर सकते हैं, या फिर दूसरा दूसरा कंडीशन है कि पैंसठ साल तक मैक्सिमम एज है, ठीक है ना, या फिर ये व्यक्ति यहाँ पर पैंसठ साल की उम्र तक सर्व कर सकते हैं। जो भी चीज़ पहले पूरी हो जाए, पैंसठ के पूरे हो जाएंगे तो काम खत्म, यहाँ पर अब आगे सर्व नहीं कर सकते, या फिर छः साल का टर्म पूरा कर लेते हैं तो आगे सर्व नहीं कर सकते, ठीक है, जो भी पूरा पहले हो जाए, बस इतनी सी बात है। छः साल का फिक्स टेन्योर और पैंसठ साल की मैक्सिमम एज, ये बेसिकली इसकी लिमिट है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और साथ ही साथ में इलेक्शन कमिश्नर्स की। बाकी आप देखोगे इनकी जो सैलरीज वगैरह हैं, जो भी अलग से पर्क्स वगैरह मिलते हैं, वो बिल्कुल सेम टू सेम मिलते हैं जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को मिलते हैं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जैसे सब कुछ फैसिलिटीज़ मिलती है, वैसे यहाँ पर इन लोगों को भी यहाँ पर ये फैसिलिटीज़ मिलती हैं। बात यह आती है क्या इनको हटाया नहीं जा सकता? हटाया भी जा सकता है। कैसे? तो पहली बात तो ये खुद भी रिज़ाइन कर सकते हैं। जो ये हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर्स हैं ना, ये रिज़ाइन भी कर सकते हैं और आप कह सकते हो अपना टर्म पूरा होने से पहले यहाँ पर आप कह सकते हो रिमूव भी किए जा सकते हैं, ठीक है। अब रिमूव करने के लिए क्या होगा, पूरा का पूरा प्रोसेस वही वाला प्रोसेस है जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को यहाँ पर रिमूव किया जा सकता है पार्लियामेंट के माध्यम से, ठीक है ना। तो पार्लियामेंट का रोल यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। तो ये चीज़ यहाँ पे मैंने आपको रिमूवल को लेकर बता दी है। तो सारी चीज़ें यहाँ पर आपकी कवर हो चुकी हैं। या आपने करंट इशू पढ़ा और इसको अपने स्टैटिक पार्ट से लिंक कर लिया। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने को मिलेंगे जिसको डिटेल से हम डिस्कस करेंगे। जैसे सबसे पहला आर्टिकल ये है, इस वाले आर्टिकल को आप लोग GS paper number three defence and technology से रिलेट कर पाओगे, डिफेंस एंड सिक्योरिटी से लिंक कर पाओगे। बेसिकली यहाँ पे क्या बात की जा रही है, जो हमारी इंडियन एयरफोर्स है इन्होंने ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल को टेस्ट किया है। तो क्या पहले नहीं टेस्ट किया था? बिल्कुल टेस्ट किया था, लेकिन ये ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल का एक्सटेंडेड रेंज वाला है, ठीक है ना, यानी कि इसकी जो रेंज है, जो नॉर्मल रेंज है, उससे थोड़ी सी ज़्यादा दूर तक जाने वाला यहाँ पर जो ये मिसाइल है इसको टेस्ट किया गया है। इस वजह से ब्रह्मोस जो है वो न्यूज़ में आ गया है। अब हमारे इंडियन एयरफोर्स ने इसको टेस्ट किया तो एक एयरक्राफ्ट से किया होगा, तो वो कौन सा एयरक्राफ्ट है? सू थर्टी एम के आई जो एयरक्राफ्ट है, इसी से यहाँ पर इसको टेस्ट किया गया, ठीक है ना, जिसकी रेंज अपने आप में काफ़ी ज़्यादा थी। तो बेसिकली यहाँ पर ये न्यूज़ में है ब्रह्मोस मिसाइल। तो डायरेक्टली हम समझेंगे ब्रह्मोस के बारे में इस आर्टिकल में इतना ज़्यादा ना घुसकर, क्योंकि यहाँ पे इस आर्टिकल में बस खाली इतनी हेडलाइन पढ़ ली यही काफ़ी है। इसके अलावा ज़्यादा घुसोगे तो टाइम वेस्ट होने वाला है। इससे अच्छा है इसका बैकग्राउंड डेटा पढ़ो और फिर उसके बाद आगे बढ़ो। समझेंगे ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में। देखो ब्रह्मोस मिसाइल को इस बार पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कहोगे तो हर साल न्यूज़ में रहती है, क्वेश्चन आता है नहीं आता है पता ही नहीं चलता। तो इस बार क्यों पढ़ना ज़रूरी है? क्योंकि इस बार पता है ब्रह्मोस मिसाइल को पूरे पूरे इक्कीस साल भी पूरे हो चुके हैं, ठीक है ना। जून में इक्कीस साल भी पूरे हो गए थे, इस वजह से यहाँ पर इसको पढ़ना ज़रूरी है और मैंने जून में इसके बारे में आपको पढ़ाया भी था, ठीक है। तो आ, मतलब 21 साल पूरे होने का मतलब यह है कि हमने एक 12 जून 2001 में, कब? 12 जून 2001 में ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को सबसे पहली बार टेस्ट किया था चांदीपुर से।
ठीक है ना। तो इस वजह से यहाँ पर सबसे पहली बार वो टेस्ट टेस्ट किया गया था, तो 21 साल हो गए थे इसको पहली बार टेस्ट किए हुए, इस वजह से यहाँ पर इस साल ये न्यूज़ में बना हुआ था। अब समझते हैं ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम है क्या। देखो ये जो ब्रह्मोस पूरा मिसाइल सिस्टम है इसको जो बनाया गया है ये दो कंट्रीज़ के थ्रू मिलकर बनाया गया है, इस वजह से इसको हम लोग जॉइंट वेंचर के नाम से भी बोलते हैं। तो जॉइंट वेंचर में कौन कौन से दो देश हैं, तो एक तो है हमारा महान भारत यानी इंडिया, इंडिया का जो डीआरडीओ है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। दूसरा आ जाता है यहाँ पर रशिया। तो रशिया और इंडिया ने मिलकर ब्रह्मोस को बनाया है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि कई बार कई सारे अलग अलग स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन के अंदर पूछी गई है वो ये है कि जो ये ब्रह्मोस नाम पड़ा है ना, ये कैसे पड़ा है। तो ब्रह्मोस बेसिकली दो नदियों का नाम है। तो इंडिया की ब्रह्मपुत्रा और रशिया की मॉस्कवा, ये दो नदियां हैं जिनके नाम पे इस ब्रह्मोस का नाम रखा गया, ठीक है। अब ब्रह्मोस की अगर हम लोग बात करें तो स्टार्टिंग में बेसिकली दुश्मन के जहाज़ को उड़ाने के लिए यहाँ पर इसको डेवलप किया गया था। फिर धीरे धीरे यहाँ पे हम लोग नई नई चीज़ें इसी मिसाइल के अंदर डेवलप करते हुए चले गए और आज के समय में इस मिसाइल के अंदर काफ़ी सारी क्षमताएं आ चुकी हैं, यानी कि आप इसको ज़मीन से भी लॉन्च कर सकते हो, समुद्र से भी लॉन्च कर सकते हो, हवा से भी लॉन्च कर सकते हो। तो हर तरह की कैपेबिलिटीज़ यानी कि हमारी Indian navy, army, air force कोई भी यहाँ पर इस ब्रह्मोस मिसाइल का इस्तेमाल कर सकता है। हमने लगातार इसका इम्प्रूवमेंट किया, लगातार इसको अपग्रेड किया है, तो इसकी कैपेबिलिटीज़ अपने आप में बहुत ज़्यादा हैं। ध्यान रखना ये ब्रह्मोस मिसाइल दो स्टेज वाला मिसाइल है, ठीक है ना। इसके अंदर दो स्टेज हैं, एक फर्स्ट स्टेज है और एक सेकंड स्टेज है, ठीक है। जो सेकंड स्टेज है इसको हम लोग लिक्विड रामजेट के नाम से भी जानते हैं, जहाँ पर ढेर सारा फ्यूल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं और उसी के माध्यम से जो ये मिसाइल है इसकी स्पीड कई गुना ज़्यादा है, यानी कि आवाज़ से जो साउंड है, साउंड से तीन गुना ज़्यादा यहाँ पर इसकी स्पीड आपको देखने को मिल जाती है करंट टाइम पे। ये जो मिसाइल है इसकी खास बात यह है कि ये जो रडार होता है ना, उस रडार की पकड़ में भी नहीं आता, इतनी ज़्यादा स्पीड यहाँ पर इसकी देखने को मिलेगी। और फायर एंड फॉरगेट टाइप का मिसाइल है, यानी कि आपने छोड़ दिया और छोड़कर यहाँ पर भूल जाओ, ये अपने टारगेट को पूरी तरह से हिट कर पाएगा, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो ये तो हमने ब्रह्मोस के बारे में जो फैक्चुअल डेटा है वो कवर किया। अब ब्रह्मोस को बनाने की जो तैयारी है ना, उसके पीछे और कई साल लग गए थे। तो उसका बैकग्राउंड और डेवलपमेंट को आप समझोगे तो हमारे जो बेसिकली यहाँ पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी हैं, इनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है। आप देखोगे नाइनटीन एटीज़ में एपीजे अब्दुल कलाम जी ने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया था, integrated guided missile development programme, जिस प्रोग्राम के तहत हमने अलग अलग मिसाइल्स को डेवलप किया है ना। कौन कौन सी मिसाइल, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश, नाग, इन मिसाइल्स को यहाँ पे हम लोगों ने डेवलप किया था। तो ये बेसिकली यहाँ पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की वजह से हो पाया था, है ना। इसी वजह से उनको हम लोग मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। और आप देखोगे जब ये समय चलता रहा तो नाइनटीन नाइन्टीज़ का समय जैसे ही आया तो वहाँ पे इंडिया ये चीज़ फील करता है कि बिल्कुल हमें भी कुछ मिसाइल्स की ज़रूरत है, क्योंकि हम लोग ये चीज़ देख पा रहे थे क्योंकि पूरा का पूरा जो मिसाइल्स है उसका एक तरीके से लगातार जो वॉर है वो चलता हुआ नज़र आ रहा है। जो मिसाइल्स हैं वो लगातार अलग अलग जो देश हैं वो डेवलप कर रहे हैं, वो अपनी टेस्टिंग कर रहे हैं। तो इंडिया को भी यहाँ पर फील हो रहा था कि बिल्कुल हमें भी यहाँ पर उस प्रकार के मिसाइल सिस्टम की आवश्यकता है। और इसी वजह से हम लोगों ने एक अग्रीमेंट साइन कर लिया रशिया के साथ में 1998 में। यहाँ पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी उस समय पर डीआरडीओ को हेड कर रहे थे।
तो इनकी साइड से भी यहाँ पर बेसिकली ये जो अग्रीमेंट है वो साइन किया जाता है किसके साथ में, रशिया के साथ में। फिर उसके बाद में यहाँ पे हम लोगों ने इस पूरे मिसाइल को डेवलप किया और इसमें हमने दोनों ने मिलकर एक ब्रह्मोस एरोस्पेस को बना दिया, एक जॉइंट कंपनी बना दी, ठीक है ना। और ये जॉइंट कंपनी बन पाई है डीआरडीओ और साथ ही साथ में रशिया के एनपीओ की वजह से, ठीक है। तो आप देखोगे इंडिया लगभग यहाँ पर 50.5% शेयर को होल्ड कर रहा है और रशिया 49.5% शेयर को होल्ड करता हुआ नजर आता है इस ब्रह्मोस एरोस्पेस के अंदर में। बाकी फिर उसके बाद हमने धीरे धीरे इन मिसाइल्स को डेवलप करने के बाद में टेस्टिंग करनी स्टार्ट कर दी थी। फिर आप देखोगे काम पूरा होने के बाद में मैंने आपको बताया ना 12 जून को सबसे पहली बार 12 जून 2001 में सबसे पहली बार हमने टेस्ट किया था और अब की बार 12 जून को लगभग आप कह सकते हो इसको पूरे 21 साल हो गए थे, इस वजह से न्यूज़ में है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ब्रह्मोस इतना ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है कि आज के समय में काफ़ी सारी जो देश हैं वो अपनी इंटरेस्ट जो है ना वो दिलचस्पी है वो दिखा रही हैं। कैसे? जैसे आप देखोगे फिलीपींस की बात करते हैं तो फिलीपींस ने इस साल का ऑर्डर भी दिया है। तो हम लोग अभी पहली बार ब्रह्मोस का एक्सपोर्ट कर रहे हैं, लगभग 375 मिलियन डॉलर की यहाँ पर डील हुई है फिलीपींस के साथ में, तो उनको हम लोग यहाँ पर ये ब्रह्मोस मिसाइल बेच रहे हैं, ठीक है। बाकी आप देखोगे ब्रह्मोस के अपने आप में अलग अलग वेरिएंट्स हैं। वेरिएंट्स की बात करें तो जैसे कि जो इसकी जो नॉर्मल रेंज है ना वो 350 किलोमीटर की है, 350 किलोमीटर तक ये मिसाइल जाकर हिट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पर इसकी रेंज हम बढ़ाकर 800 किलोमीटर तक पहुँचा सकते हैं और उससे भी बढ़ाकर यहाँ पर अभी जो ब्रह्मोस टू, टू की तैयारी चल रही है वहाँ पे हम लोग 1500 किलोमीटर तक की रेंज को टच कर सकते हैं, ऐसा एक अनुमान लगाया जा रहा है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई यहाँ पर ब्रह्मोस की। बाकी मैंने आपको बता दिया इसको लॉन्च करने का, कहीं से भी लॉन्च कर सकते हो, चाहे आप ज़मीन से लॉन्च कर सको, चाहे आप जहाज़ से, चाहे आप हवा में एयरक्राफ्ट से लॉन्च कर सकते हो, सबमरीन से लॉन्च कर सकते हो, तो हर तरीके से यहाँ पे इसको लॉन्च किया जा सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर एक ऑलराउंडर प्रकार की ये मिसाइल देखने को मिल जाती है। बात क्लियर हो गई, ब्रह्मोस के बारे में सब कुछ समझ में आ गया। कोई भी सवाल आएगा छोड़ना नहीं, उठा के यहाँ पर आराम से उसको कवर कर देना। चलो आगे आते हैं। मैं कहने वाला था उठा के पटक देना। एनीवे आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना कि वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना, और साथ ही साथ में एक छोटा सा टारगेट होता है यार फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आपको अचीव करवाना है, करवाना है तो करवाना है, ठीक है ना, याद आ गया होगा, और जल्दी जल्दी पहुंचा दो यार। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा, यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। अब देखो एक बात बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी यह है कि मैं किसी को ज़ोर नहीं दे रहा हूँ कि आपको इंस्टाग्राम आईडी बनानी है, जिसकी नहीं है वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है जिसकी आईडी नहीं है, ठीक है ना। आपको मैं ज़ोर नहीं दे रहा हूँ कि आप जाके आईडी बनाओ, क्योंकि कल मैंने यहाँ पे दो तीन कमेंट देखे थे जिन्होंने मेंशन किया कि सर आईडी नहीं है कि आईडी बना लूँ क्या मैं ज्वाइन फॉलो करने के लिए, ज्वाइन होने के लिए आपसे। नहीं, ज़रूरत नहीं, आपकी आईडी नहीं है ना तो मत बनाओ, दूर रहो, वो अच्छी बात है। जिनकी आईडी है वो जाके ज्वाइन हो सकते हैं, बस इतनी सी बात है, ठीक है। बाकी जो भी आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे वीडियो के स्टार्ट में आपसे मैंने कोसोवो के बारे में पूछा तो उसको मैप में अच्छे से देखना, और प्रीलिम्स का क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में देना, जिससे आप लोग मेरे साथ में एंगेज रहोगे और साथ ही साथ में पता चलता रहता है यार कौन-कौन रेगुलर बेसिस पर आंसर देता रहता है और रेगुलर बेसिस पर उनके कमेंट देखते रहते हैं।
Now next important article पर आते हैं। अगेन इसको भी आप लोग जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी से लिंक कर पाओगे। आर्टिकल क्या बोलता है, एक स्टडी हुई है और उस स्टडी के अंदर बताया गया कि जो तमिलनाडु है वो एक वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट है इन द आरटीआई रिस्पॉन्सिवनेस। अब इसका मतलब क्या है, देखो इस पूरे हेडलाइन को समझने से पहले दो तीन चीज़ें आपको बैकग्राउंड की समझनी होगी। सबसे पहली बात, ये आरटीआई है क्या? यह है right to information act. Right to information, right to information act basically आपको आपको मुझको, हम सभी लोगों को, जो हम सब नागरिक हैं, हम सबको यहाँ पे पावर देता है कि हम सरकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं, ठीक है ना। उसके लिए आपको आरटीआई फाइल करना पड़ता है। तो यहाँ पे बोला जाता है यह है कि जब आप आरटीआई फाइल करते हो तो उधर से यहाँ पे सरकार का रिस्पॉन्स भी आता है। कभी रिस्पॉन्स देती है गवर्नमेंट, कभी रिस्पॉन्स नहीं देती है। तो स्टडी ने यह दिखाया कि तमिलनाडु एक वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट है। यहाँ पर सबसे बदतर हाल देखने को मिलेंगे, यानी जितनी आरटीआई फाइल करी गई हैं उसमें सबसे कम रिस्पॉन्स जो देने वाला स्टेट है वो है तमिलनाडु। और तमिलनाडु के बाद में जो दूसरा स्टेट आता है वो है महाराष्ट्र, देन आता है Chhattisgarh, then Karnataka, then Bihar, then Madhya Pradesh, then Rajasthan and then West Bengal. तो इस प्रकार से यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो स्टेज है वो सेट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो state information commission of Tamil Nadu है, ये बेसिकली इन्होंने सबसे बुरा परफॉर्मेंस यहाँ पर दिया है राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के मामले में, यानी जो भी सवाल पूछे गए हैं उनका रिस्पॉन्स बहुत ही ज़्यादा कम आया है। उसके बाद सेकंड नंबर पर आ जाता है महाराष्ट्र। इनफैक्ट यहाँ पर ये बोलते हैं केवल और केवल 10 इंफॉर्मेशन कमीशंस ऐसे निकल कर आए हैं जिन्होंने फुल इन्फॉर्मेशन दी है आरटीआई के रिस्पॉन्स, मतलब जो भी आरटीआई फाइल करी गई उसके रिस्पॉन्स में प्रॉपरली जवाब दिया है। ऐसे केवल और केवल 10 ही यहाँ पर इस प्रकार के इंफॉर्मेशन कमीशंस देखने को मिलेंगे, क्योंकि इंफॉर्मेशन कमीशन होता है ना जो कि यहाँ पर आपको रिस्पॉन्स देता है। तो वो 10 इन्फॉर्मेशन कमीशन कहाँ कहाँ के हैं? आंध्र प्रदेश का, हरियाणा का, झारखंड का, देन उसके बाद north eastern states of Sikkim, Nagaland and उसके बाद यहाँ पर त्रिपुरा आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से बढ़िया रिस्पॉन्स आया है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं। देन उसके बाद में बाकी कई सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ से कई सारी इन्फॉर्मेशन को लेकर जो उनका स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन है ना, उन्होंने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन पर डिनाइल कर दिया, उन्होंने यहाँ पर जवाब दिया ही नहीं। जैसे आप देखोगे छत्तीसगढ़ के अंदर में, देन बिहार ने भी यहाँ पे कई सारी जगह पर जो प्रॉपरली जानकारी है वो प्रोवाइड नहीं करवाई है, ऐसा यहाँ पर ये रिपोर्ट बताती है। तो आपसे ये सवाल पूछा जाएगा कि कौन से स्टेट के अंदर क्या हुआ है, कौन सा स्टेट कैसा परफॉर्म कर रहा है, ऐसा नहीं पूछा जाएगा। फिर भी यहाँ पर एक ओवरऑल डेटा ध्यान रख सकते हो, वर्स्ट परफॉर्मिंग के अंदर में तमिलनाडु आ रहा है, इतना ध्यान में रखना। बस एक नंबर वन पॉइंट जो कि यहाँ पे Current Affairs से ध्यान में रखा जा सकता है। उसके अलावा दूसरा जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है वो है राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट। ये right to information act overall है क्या, इसका काम क्या है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। इसको लेकर UPSC ऑलरेडी मेंस के अंदर सवाल पूछ चुका है। तो आप समझते हैं क्या है आरटीआई।
राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट का पूरा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझेंगे, पहले पहले बैकग्राउंड समझेंगे आखिरकार क्या हुआ था, कैसे यहाँ पर आरटीआई बना है। राइट टू इन्फॉर्मेशन बेसिकली एक फंडामेंटल राइट है, आपका मूल अधिकार है, जो कि हमारे भारतीय संविधान में आर्टिकल 19 क्लॉज 1 के अंदर मेंशन किया गया है। आर्टिकल 12 से 35 तक सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स हैं, जिसमें आर्टिकल 19 क्लॉज 1 आपका राइट टू इन्फॉर्मेशन का एक फंडामेंटल राइट है। ठीक है, जो केस हुआ था 1976 के अंदर में, कौन सा है? Raj Narayan versus state of Uttar Pradesh. इसी केस के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने राइट टू इन्फॉर्मेशन का मामला रूल करते हुए इसको एक फंडामेंटल राइट बना दिया था आर्टिकल 19 के अंदर में। ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर मेंशन ये किया उस समय पर कि देखो, इस देश के अंदर में जो लोग हैं, जो पीपल हैं ना, वही बेसिकली मास्टर हैं। उनके पास में पूरा हक है कि वो यहाँ पर सरकार क्या काम कर रही है उसके बारे में जान सकें, सरकार कहाँ पर खर्च कर रही है उसके बारे में जान सकें। तो उसके लिए लोगों के पास में एक पावर होनी चाहिए और वो पावर यहाँ पर राइट टू इन्फॉर्मेशन देगा। ये बेसिकली डेमोक्रेसी का एक बहुत खूबसूरत सी चीज़ नज़र आती है। नाउ हुआ क्या यहाँ पर, सरकार ने फिर उसके बाद में राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट को लेकर आ गए, इनएक्ट कर दिया। कब तैयार हुआ? 2005 में। तो राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 से काम करना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, अब ये जो एक्ट है ये किस चीज़ के लिए है? देखो, ये जो एक्ट है ना, ये क्या करेगा, जो भी हमारी ऑर्डिनरी सिटीजन्स हैं, हम सब लोग हैं, हम सबको ये पावर देगा कि हम सब सरकार से क्वेश्चन पूछ सकते हैं उसके काम को लेकर, उसकी वर्किंग को लेकर। इससे क्या होगा, ढेर सारा करप्शन सामने आता हुआ नजर आएगा, है ना, या सरकार कहाँ कहाँ पर पैसा खर्च कर रही है उस प्रकार की इन्फॉर्मेशन भी हम गवर्नमेंट से मांग सकते हैं और गवर्नमेंट को जवाब देना होगा। एक सवाल और आता है, अब गवर्नमेंट में कौन कौन है, किस किस से सवाल पूछा जा सकता है? गवर्नमेंट में तो बहुत सारी चीज़ें आ गई ना, तो किस किस से सवाल पूछा जा सकता है? तो जितनी भी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज़ हैं सबसे, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज़ के अलावा जितनी भी एजेंसीज जो कि यहाँ पर ओन्ड और कंट्रोल की जा रही हैं, या फिर आप कह सकते हो कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस जो कि यहाँ पर गवर्नमेंट के थ्रू फाइनेंस की जा रही हैं, तो कोई भी ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी हो गई, कोई भी एजेंसी जिसको सरकार कंट्रोल कर रही है, कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जिसको सरकार पैसा प्रोवाइड करवा रही है, वो सब के सब इस एक्ट के अंदर कवर किए जाते हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पर ध्यान में रखना। तो हमारी यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को यहाँ पे कवर किया गया है और अगर इनसे सवाल पूछा जाए तो इनको टाइमली रिस्पॉन्स भी देना होता है, उस इन्फॉर्मेशन का जवाब जो है वो यहाँ पर देना होता है। ठीक है, अगर ऐसा नहीं हुआ तो उनके ऊपर पेनल्टीज़ यानी कि जो कुछ यहाँ पे अमाउंट पेनल्टी वगैरह है वो चार्ज की जा सकती है। अब सवाल ये भी आएगा आपके दिमाग में कि हम कोई से सवाल पूछ सकते हैं क्या? कुछ भी पूछना हो कुछ भी पूछ सकते हैं। हाँ, ऐसा तो बोला तो गया कि कुछ भी पूछ सकते हो, लेकिन ध्यान में ये रखना कि कोई ऐसी चीज़ ना हो जो हमारे देश की सोवरेनिटी या इंटीग्रिटी को हर्ट कर रही हो। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो कि हमारे देश की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी के खिलाफ जा रही है तो वो चीज़ यहाँ पर आपसे आप नहीं पूछ सकते, ऐसा भी यहाँ पर बोला गया। या फिर कोई ऐसी चीज़ हो जो कि हमारे देश की इंटरनल सिक्योरिटी को खतरा पैदा कर रही हो, या हमारे जो रिलेशन है हमारे पड़ोसी देश के साथ में या हमारी किसी फ्रेंडली कंट्री के साथ में वो ख़राब हो रहे हो, तो उस प्रकार की इन्फॉर्मेशन भी आप आरटीआई में नहीं मांग सकते, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर एक रिस्ट्रिक्शन है, बाकी इसके अलावा जो भी इन्फॉर्मेशन है वो मांगी जा सकती है। तो आरटीआई का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है अगर हम इसको समझें तो ये आपको पावर देता है, यानी सिटीजन्स को पावर देता है ताकि हम सरकार से क्वेश्चनिंग कर सकें। इससे ढेर सारा जो करप्शन है वो यहाँ पर अनकवर होता हुआ नजर आएगा और इससे यहाँ पर आप देख पाओगे वही सिमिलर चीज़ें, वही बात, मतलब रिपीटेड चीज़ें जो कि हम बता चुके हैं, ठीक है। अब आते हैं आगे की कहानी के ऊपर। अब राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 के अंदर में इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं, क्योंकि इस एक्ट के अंदर में अलग अलग सेक्शंस हैं। तो सेक्शंस को देखोगे तो अगेन वही कहानी है जो कि मैंने आपको बताया, इसका काम है ये ये इन्फॉर्मेशन मांगना, क्या इन्फॉर्मेशन मांग सकते हो क्या नहीं मांग सकते हो, वो ऑलरेडी हमने यहाँ पर डिस्कशन कर लिया है, ठीक है। तो आरटीआई क्या है समझ में आ गया, और इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, कौन सा केस था जिसके माध्यम से सुप्रीम कोर्ट ने आरटीआई को फंडामेंटल राइट बनाया था, ये भी ध्यान में रखना है। अच्छा, याद है क्या कौन कौन, कौन सा केस था जो अभी मैंने पढ़ाया है? याद है तो ज़रा नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिख दो, या भूल गए? आगे आते हैं। नाउ आते हैं बिजनेस पेज पर, देखेंगे जो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होंगे ना उनको कवर करेंगे। तो एक आर्टिकल यहाँ पर यह है और एक और आर्टिकल है हमारे इकोनॉमी के पेज पर, उन दोनों की कवर करेंगे। बात की जा रही है करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में, तो जो करंट अकाउंट डेफिसिट है ये अब की बार क्वार्टर टू में काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया है। मतलब पिछले नौ सालों में ये करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत ज़्यादा हाई पहुँच चुका है, ठीक है। हमारे व्यापार में बहुत ज़्यादा घाटा होता हुआ नजर आया है, ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो। जो विदेशी इन्वेस्टमेंट है, एफडीआई, कल मैंने आपको बताया था ना foreign direct investment, foreign portfolio investment क्या होता है, क्या डिफरेंस होता है दोनों के बीच में। तो जो एफडीआई है ये पिछले कुछ समय में लगातार कम होता हुआ नजर आया है। अब एफडीआई देखोगे ये मतलब 8.7 बिलियन डॉलर से घटकर 6.4 बिलियन डॉलर हो गया, यानी कि बाहर से जो इन्वेस्टमेंट है वो भी कम आता हुआ नजर आया है। उसके बाद में करंट अकाउंट डेफिसिट और ज़्यादा बढ़ गया है हमारे इस क्वार्टर टू के अंदर में, और पिछले नौ साल में ये अब की बार का सबसे ज़्यादा करंट अकाउंट डेफिसिट देखने को मिलेगा। तो क्या होता है करंट अकाउंट डेफिसिट, जब तक ये नहीं पढ़ोगे तब तक काम खत्म है। और इस पूरे आर्टिकल में वही नहीं बताया गया कि करंट अकाउंट डेफिसिट है क्या, ठीक है ना। बस खाली ये बताया पिछले साल कितना था, पिछले साल के क्वार्टर्स के बारे में, अब की बार के क्वार्टर्स के बारे में कितना कितना रुपए, वो आपसे कभी भी नहीं पूछा जाएगा। पिछले 20 साल के पेपर उठा लो प्रीवियस ईयर के, ऐसा सवाल कभी भी नहीं पूछा गया कि कितना रेट, कितना वो, कितना वो, अमाउंट कभी पूछा नहीं जाता है। कॉन्सेप्ट्स पूछे ज़रूर जाते हैं, क्योंकि अब जैसे करंट अकाउंट डेफिसिट आपने पढ़ लिया, करना क्या है, आप रमेश सिंह की किताब या कोई भी किताब उठाते हो इकोनॉमिक की, तो वहाँ पे आपको करंट अकाउंट डेफिसिट की एक प्रॉपर डेफिनेशन देखने को मिलेगी। वो डेफिनेशन क्या है, आओ मैं आपको ये समझा देता हूँ। करंट अकाउंट डेफिसिट की जब हम बात करते हैं ना, तो ये क्या होता है, ये करंट अकाउंट डेफिसिट वो चीज़ है जब जो हमारे गुड्स एंड सर्विस, यानी कि जो चीज़ें हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं और जो चीज़ें हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब इंपोर्ट एक्सपोर्ट में हम लोग गुड्स एंड सर्विसेज करते हैं, इंपोर्ट भी करते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो जब हमारा इंपोर्ट बढ़ जाता है और एक्सपोर्ट कम हो जाता है, तो उसको हम लोग करंट अकाउंट डेफिसिट बोलते हैं। तो सिंपल सी डेफिनेशन जो कि आपके रमेश सिंह में मेंशन देखने को मिलेगी, current account deficit occurs when total value of goods and services a country import exceeds the total value of goods and service it exports. जो हमने एक्सपोर्ट किया है उस एक्सपोर्ट से ज़्यादा हम लोगों ने इंपोर्ट कर लिया है, ठीक है ना। अब इंपोर्ट ज़्यादा कर लिया तो ढेर सारा खर्चा भी हो गया, ढेर सारा पैसा हमारा बाहर चला गया, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है सामान खरीदा है तो पैसा तो देना है ना, तो पैसा बाहर चला गया। और आप देखोगे यहाँ पर इंपोर्ट के बाद यहाँ पे एक्सपोर्ट हमारा कम हो गया, एक्सपोर्ट कम होने का मतलब है ज़्यादा हमारी कमाई हो नहीं पाई, तो जो बीच का गैप है ना ये थोड़ा सा बढ़ गया और इस बार ये चीज़ें ज़्यादा देखने को मिली हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो रिपोर्ट है 2021 की वो ये बोलती है कि हमने अब की बार ऑयल, कच्चा तेल ढेर सारा मंगाया है, गोल्ड का इंपोर्ट ढेर सारा किया है। अब कच्चा तेल और गोल्ड जब इंपोर्ट किया ढेर सारा तो ढेर सारा पैसा बाहर जाएगा भी तो, और एक्सपोर्ट हमारा इतना हुआ नहीं, तो इस चक्कर में करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता हुआ चला गया। ये हमारा जो घाटा है वो बेसिकली बढ़ता हुआ चला गया, ऐसा आप कह सकते हो। ये एक सबसे बड़ा रीज़न है जिसकी चक्कर में यहाँ पे हमारा सी ए डी यानी करंट अकाउंट डेफिसिट और ज़्यादा वाइड हो चुका है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। बस इतनी सी चीज़ थी इस आर्टिकल में, इसके अलावा कुछ नहीं था। आगे आते हैं, सिमिलर पेज के ऊपर आपको एक और आर्टिकल देखने को मिलेगा, यहाँ पर ये वाला, इसको भी हम लोग यहाँ पर कुछ मिनटों के अंदर ख़त्म करेंगे। देखो इस आर्टिकल में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मतलब पॉसिबिलिटी है जिसको लेकर सवाल बन सकता है। सवाल इसलिए बन सकता है क्योंकि एक स्कीम है जिसको हम लोग बोलते हैं स्मॉल सेविंग स्कीम। ठीक है, अभी जो स्मॉल सेविंग स्कीम है ये न्यूज़ में आ चुकी है। न्यूज़ में आ, क्यों आ चुकी है मैं आपको बताऊंगा, और न्यूज़ में इसलिए भी आ चुकी है, मतलब न्यूज़ में आने का एक कारण जो है ना ये बहुत लंबे समय बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो बहुत लंबे समय बाद ये न्यूज़ में आई है, इस वजह से आपको पढ़ना पढ़ना भी है। तो जब हम बात करते हैं ना स्मॉल सेविंग स्कीम्स की, तो स्मॉल सेविंग स्कीम में 2023 के अंदर एक बदलाव होने वाला है, और वो बदलाव यहाँ पर क्या होने वाला है, देखो यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट है स्मॉल सेविंग स्कीम, आपको नाम से पता चल रहा है कि एक यहाँ पे लोग पैसा जमा करते हैं, लोग यहाँ पर पैसा अपना बचाते हैं, सेव करते हैं, है ना। अब इसके अंदर पैसा जमा करके सेव कर रहे हैं तो उसके ऊपर ऑब्वियस सी बात है ब्याज भी दे रहे होंगे वो लोग, सरकार जो है वो ब्याज भी प्रोवाइड करवा रही होगी। तो साल 2022 के अंदर में पहली बार इसका जो ब्याज है वो बढ़ाया जा रहा है। एक बहुत छोटा सा हाइक देखने को मिल रहा है। कितना हाइक है? 0.1 से लेकर 0.3% का हाइक होगा। मतलब इतने प्रतिशत से यहाँ पर ये जो ब्याज है ये थोड़ा सा बढ़ेगा, तो लोगों ने जो पैसा इसमें डाल रखा होगा वो थोड़ा सा यहाँ पर फ़ायदेमंद नज़र आएगा, थोड़ा बहुत, ठीक है ना। इसी वजह से तो यहाँ पर बोला गया है will the year 2023 bring succour for the small saving, यानी कि क्या ये अब की बार स्मॉल सेविंग्स के लिए राहत लेकर आने वाला है क्या साल 2023, क्योंकि अब की बार इस पर जो ब्याज है वो 0.1 से लेकर 0.3% तक बढ़ने वाला है जनवरी से मार्च के महीने में।
क्लियर हो गई बात। तो ये तो आपने यहाँ पे समझ लिया करंट इशू की आखिरकार न्यूज़ में क्या है। अब हमें समझना होगा बैकग्राउंड डेटा। यही नहीं पता होगा स्मॉल सेविंग स्कीम क्या है तो बात ही खत्म है ना। तो स्मॉल सेविंग स्कीम या स्मॉल सेविंग इंस्ट्रूमेंट के नाम से भी हम इसको जानते हैं। तो ये क्या है आओ समझते हैं। देखो यहाँ पर क्या है ना, ये बेसिकली एक हाउस होल्ड सेविंग्स की तरह काम करता है, यानी कि आपको पैसा बचाना है तो आप इन स्कीम्स के अंदर पैसा डाल सकते हो, ठीक है। तो जो डिपॉजिटर हैं, जो भी पैसा यहाँ पर इसके अंदर जमा करेंगे, उनको एक प्रॉपर यहाँ पर अपने पैसे के ऊपर ब्याज मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, क्योंकि बिना ब्याज के कोई डालेगा नहीं भाई, क्या फ़ायदा है डालने का, ऐसा बैंक में डाल दो, कहीं भी डाल दो, कहीं पे भी सेव कर लो। तो इस स्कीम में डालने का फ़ायदा क्या है, ब्याज मिल रहा है, वही एक फ़ायदा है। तो जो भी यहाँ पर कलेक्शन होता है, यानी कि जो भी पैसा इस स्कीम के अंदर इकट्ठा हुआ, वो स्कीम कहाँ, वो सारा पैसा कहाँ पे जाएगा? जो भी लोग यहाँ पर पैसा डाल रहे हैं वो सारा पैसा यहाँ पर इकट्ठा हुआ, वो सारा पैसा इकट्ठा होने के बाद में नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के अंदर डाल दिया जाता है। और ये जो स्मॉल सेविंग फंड बनाया गया है ना, ये इसलिए बनाया सरकार ने क्योंकि सरकार के पास में पैसे की कमी हो गई थी, खासकर कोविड के बाद में। तो पैसे की कमी हो गई तो यहाँ पे इसके लिए एक अच्छा ऑप्शन यही था कि लोगों से पैसा उठाया जाए। और पैसा उठाने का ये एक बहुत बेहतरीन तरीका है कि भैया लोग इस स्मॉल सेविंग स्कीम चला दी हम लोगों ने, लोग यहाँ पे अपना पैसा बचाने के लिए इन स्कीम के अंदर पैसा डाल देंगे, इसके बदले हम ब्याज दे देंगे, अभी के लिए पैसा हमारे पास में आ जाएगा। तो सरकार जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो यहाँ पर कर पाएगी, या फिर सरकार की जो बोरोइंग्स की ज़रूरत बढ़ रही थी, यानी कि सरकार को पैसा इधर उधर से उधार लेना पड़ रहा था, वो भी कम हो पाएगा, वो इस स्कीम से पैसा निकाल कर यूज़ कर सकती है। ठीक है, अब बात करते हैं कि ये जो स्मॉल सेविंग इंस्ट्रूमेंट या फिर जो स्कीम है ना, इसको तीन अलग अलग डिपार्टमेंट्स में इसको बांटा गया है। कैसे? एक है पोस्टल डिपॉजिट। पोस्टल डिपॉजिट के अंदर में क्या क्या आता है? Saving account, recurring deposit, time deposit, तो ये चीज़ें यहाँ पर आती हैं। फिर आता है एक सेविंग सर्टिफिकेट। सेविंग सर्टिफिकेट में कौन कौन सर्टिफिकेट है? नेशनल स्मॉल सेविंग सर्टिफिकेट और किसान विकास पत्र। देन उसके बाद में सोशल सिक्योरिटी स्कीम, यहाँ पर अलग अलग स्कीम है, Sukanya Samriddhi scheme, public provident fund हो गया, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम हो गई। तो बेसिकली यहाँ पर आप देखोगे ये जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स है ना, इनको अलग अलग हेड्स के अंदर कवर किया गया है, ठीक है ना। ये जो चीज़ें ये सारी की सारी यहाँ पर बेसिकली स्मॉल सेविंग स्कीम की तरह काम करती हैं। बाकी इसके ऊपर जो ब्याज वगैरह दिया जाता है ना, ये ब्याज हर क्वार्टर के अंदर बदला जाता है। जैसे हर तीन महीने का क्वार्टर होता है, तो हर तीन महीने का क्वार्टर के अंदर यहाँ पर जो ब्याज है इसका रेट ऊपर नीचे किया जा सकता है। ये करता कौन है? ये हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस यहाँ पे करती हैं, ठीक है ना। तो आई होप आपको यहाँ पर ये बात क्लियर हो चुकी है। तो लंबे समय से यहाँ पे कोई बदलाव किया नहीं गया था। कब से नहीं बदलाव किया है? 2019 से कोई बदलाव नहीं हुआ है, 2019 से कोई चेंजेस नहीं हुए हैं। तो अचानक से यहाँ पर अब इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के बारे में चर्चा की गई है, तो इस वजह से यहाँ पर न्यूज़ में, इसी वजह से मैंने बोला कि लंबे समय बाद ये न्यूज़ में आया है, तो आपको स्मॉल सेविंग स्कीम के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अब बेसिकली चलेंगे हम लोग अपने Editorial Discussion पर।
तो आज हमारे कई सारे Editorial हैं जिसको मैं बहुत डिटेल से कवर करने वाला हूँ, और कई सारे Editorial हैं जो कि रिपीटेड हैं। जैसे कि यहाँ पर एक Editorial है हमारा कर्नाटका और महाराष्ट्र के बॉर्डर विवाद को लेकर, कई बार डिस्कशन कर चुका हूँ। चलो फिर भी मैं आपको एक ओवरव्यू आज बता दूंगा, फिर भी ठीक है ना, पता चल जाएगा उसके बारे में। बाकी कुछ एडिटोरियल्स खास हैं, जैसे ये इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस के बारे में, ये बहुत बेहतरीन आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट है। कुछ नए पॉइंट ऑफ व्यूज़ आपको यहाँ पे मिलेंगे। जो साइबर फ्रॉड होता है ना, खासकर बैंक के अंदर साइबर फ्रॉड देखने को मिलता है, आपका डेटा चुरा के, है ना, काफ़ी सारे घोटाले हो जाते हैं, तो उससे यहाँ पे बचा जा सकता है। एक नया तरीका है, वो है वॉइस टेक्नोलॉजी। वही वॉइस टेक्नोलॉजी क्या है समझेंगे इसको डिटेल से। मतलब ज़बरदस्त आर्टिकल है, कुछ यूनिक पॉइंट ऑफ व्यूज़, कुछ अच्छा, कुछ नया मिलने वाला है इस आर्टिकल के अंदर में, ठीक है ना। लेकिन आपको पता है हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का जो मेंस का क्वेश्चन है थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं, कल मैंने इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कशन किया था, कल मैंने आपको ये डिटेल से समझाया था, एक डेटा प्रोवाइड करवाया था, तो उसी के बेसिस पर आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन क्या बोलता है, एक रिपोर्ट आती है ministry of road transport and highway के थ्रू, और उस रिपोर्ट ने हाईलाइट किया ये कि काफ़ी सारे लोगों की जो जान जा रही है रोड एक्सीडेंट्स की वजह से इंडिया में, ये पिछले कुछ समय में नंबर बढ़ता जा रहा है। इसके रिकॉर्ड में, इसके रिस्पॉन्स में आपको एक्सप्लेन करना है कि आखिरकार क्या-क्या कारण हैं जिसकी वजह से रोड एक्सीडेंट्स लगातार इंडिया में इंक्रीज़ हो रहे हैं। साथ ही साथ में आपको बताना है कि हमने क्या-क्या कदम उठाए हैं इस रोड एक्सीडेंट्स को कम करने के लिए, ठीक है। तो 250 शब्दों में यहाँ पर आंसर लिखना है, एक अच्छा आंसर आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो। कल मैंने आपको रोड सेफ्टी के बारे में पढ़ाया था। हिंदी में भी प्रश्न है, इसको मैं एक बार रीड कर देता हूँ। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत में सड़क दुर्घटनाओं के कारण सबसे बड़ी संख्या में मानव जीवन का दावा किया जाता है। इस संबंध में संक्षेप में भारत में सड़क दुर्घटना और मौतों की अत्यधिक संख्या के कारणों की व्याख्या कीजिए। साथ ही इस समस्या से निपटने के लिए जो क्या कदम हमने उठाए हैं उसके बारे में बताइए। 250 शब्दों में आपको ये आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing. वहाँ पर ऑलरेडी तिरालीस हज़ार फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जाकर वहाँ पर जुड़ सकते हो और डेली बेसिस पर आंसर्स लिख सकते हो। आंसर लिखने के बाद में क्या करना है, वहाँ पर एटलीस्ट सभी लोग को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स रिव्यू करोगे तो उससे कई सारे फ़ायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। जैसे कि आपके पास में कुछ अच्छे पॉइंट्स मिल पाएंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल पाएंगे जो कि आपने नहीं सोचे थे, ठीक है ना। इससे क्या होगा, आपका थॉट प्रोसेस थोड़ा सा और बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कोई भी यहाँ पर अपने आप ही नहीं सीखता है, पढ़ पढ़ कर सीखता है। थॉट प्रोसेस भी पढ़ पढ़ कर बढ़ता है, किसी की थिंकिंग कैपेबिलिटी ऐसे नहीं बढ़ जाती है, पढ़ पढ़ कर बढ़ती है। तो आपका थॉट प्रोसेस और ज़्यादा एनहेंस होगा। साथ ही साथ में आप लोग सामने वाले की अगर आंसर राइटिंग में कोई मिस्टेक आपको लग रही है अपनी तरफ से, तो आप उस चीज़ को मेंशन कर सकते हो, ठीक है ना। तो एक कोऑपरेटिव वे में वो ग्रुप चल रहा है तो आप भी जाकर उसका हिस्सा बनो, ठीक है। चलो आते हैं Editorial की तरफ। अब Editorial में हम लोग आज की शुरुआत करेंगे पहले एक पिक्चर ऑफ द वीक से। तो इस सप्ताह का एक इंपॉर्टेंट पिक्चर निकल कर आया है। तो ये पिक्चर ऑफ द वीक है, हर वीक यहाँ पर एक पिक्चर आता है, ये पिक्चर है।
इस पिक्चर में क्या है, ये बेसिकली एक ट्राइबल ग्रुप देखने को मिलेगा, मतलब ट्राइबल कम्युनिटीज़ में ही यहाँ पर कुछ लोग हैं। ये कौन सी ट्राइब है, तो ये बेसिकली है बोंडा ट्राइब। ये बोंडा ट्राइब कहाँ पे पाई जाती है, ओडिशा के अंदर में, खासकर ओडिशा की जो मालकांगरी डिस्ट्रिक्ट है ना, वहाँ का ये पिक्चर देखने को मिलेगा। तो अभी आप देखोगे पहले जो ये बोंडा ट्राइब हुआ करती थी, इनका जो अटायर है, जो पूरा का पूरा क्लॉथिंग का जो यहाँ पे स्टाइल है वो इस प्रकार का हुआ करता था, यानी मोतियों की कई सारी जो माला है वो यहाँ पर ये पहना करा करते थे और एक छोटा सा जो पीस ऑफ क्लॉथ है उसका इस्तेमाल किया करते थे। बट आज के समय पे ये थोड़ा अटायर जो है वो चेंज हो चुका है, यानी आप देख पाओगे इस प्रकार से इन्होंने जो ये क्लॉथिंग सिस्टम है वो थोड़ा सा चेंज कर दिया है। तो वो बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताई गई है। तो यहाँ पे आपको बोंडा ट्राइब की कुछ वेमेन देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ पे बताया गया कि ट्रेडिशनली आप देखोगे पुराने ज़माने में तो काफ़ी सारी मोतियों का इस्तेमाल और एक तरीके से कपड़े के एक पीस का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता था बॉडी को कवर करने के लिए। लेकिन धीरे धीरे यहाँ पर जैसे जैसे टाइम पास होता रहा, ये जो सेंस है वो चेंज होता रहा। और आप देखोगे यहाँ पर जो दो ट्राइबल वेमेन है ना, इन्होंने नाइट गाउन्स पहने हुए हैं अपने ट्रेडिशनल बीड्स के साथ में, और बाकी यहाँ पर जो थर्ड वाली वेमेन आपको दिख रही हैं ये पुराने वाले अटायर में ही है, जो ट्रेडिशनल अटायर था, यानी पुराने ज़माने में जिस प्रकार से बोंडा ट्राइब पहना करते थे वही अटायर है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो मतलब कहने वाली बात यह है कि बोंडा ट्राइब न्यूज़ में है, हमारे न्यूज़पेपर के अंदर बोंडा ट्राइब आ गई है, तो आपको पढ़ना होगा बोंडा ट्राइब के बारे में, क्योंकि ट्राइब को लेकर हमने देखा है पिछले कई सालों में कई सारे क्वेश्चन बनाए। तो ट्राइब वाला जो टॉपिक है ना, इसको इंपॉर्टेंस पिछले कुछ समय पे बहुत ज़्यादा मिला हुआ है, तो आपको बहुत अच्छे से इसको कवर करके जाना है। बात करेंगे बोंडा ट्राइब के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पर ये एक पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है। आपको पता होगा हमारे देश में पीवीटीजीज हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। इसके अंदर कुछ ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स को डाला गया है जिनकी संख्याएं लगातार कम हो रही हैं, जिनकी पॉपुलेशन बेसिकली लगातार घटती जा रही है, काफ़ी बैकवर्ड में ये देखने को मिल रहे हैं, तो उन ग्रुप्स को यहाँ पे इसमें ऐड करते हैं हम लोग। तो आज के समय में भारत के अंदर में total 75 particularly vulnerable tribal groups हैं और सबसे ज़्यादा ग्रुप्स इस प्रकार के वो ओडिशा में पाए जाते हैं। तो ओडिशा में इस प्रकार के तेरह ग्रुप्स हैं पीवीटीजी ग्रुप, और इन्हीं पीवीटीजी में से एक ग्रुप बोंडास का ग्रुप भी आता है, ठीक है ना, जिसके बारे में अभी हमने पिक्चर में चर्चा की है। बोला जाता है कि जो बोंडास ग्रुप है ना, ये बहुत पुराने ग्रुप हैं। मतलब एक विश्वास किया जाता है कि इनका जो पहला माइग्रेशन हुआ था, यानी कि पहली बार ये इधर से उधर पहुंचे थे, अफ्रीका से निकल कर आए थे ये लगभग आज से साठ हज़ार साल पहले, है ना। और इंडिया में ये पहले फॉरेस्ट सेटलर्स हुआ करते थे, यानी जंगल में सेटल होने के लिए, जंगल में रहने के लिए पहली कम्युनिटी हुआ करती जो कि जंगल में सेटल होना स्टार्ट हुई थी। कल्चर की बात करें तो इनका कल्चर, इन इन्होंने क्या करा है, बहुत लंबे समय से अपने कल्चर को, अपनी आइडेंटिटी को यहाँ पर बचा कर रखा है, उसको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई है, जो कि बहुत बेहतरीन चीज़ है। आप देखोगे यहाँ पे मेंशन किया जाता है कि जो बोंडाज है ना, ये क्या करते थे, जो भी यहाँ पर शिकार वगैरह है वही करके यहाँ पर जो अपना फूड वगैरह है उसको पूरा करते थे, उसी से यहाँ पर खाना खाते थे। इनका जो ड्रेसिंग स्टाइल है वो मैंने आपको बता दिया, एक यूनिक सा ड्रेसिंग स्टाइल यहाँ पर देखने को मिल जाता है, वो अभी हमने डिस्कस किया। लैंग्वेज की बात करें तो ये लोग यहाँ पर एक भाषा बोलते हैं रेमो, ठीक है ना। रेमो भाषा का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, जो कि अपने आप में ही जो रेमो भाषा है ना, ये बेसिकली मुंदारी ग्रुप से बिलोंग करती है, मुंदारी ग्रुप से। तो कुछ लैंग्वेजेस हैं, तो उस लैंग्वेज में मुंदारी ग्रुप की भाषा से यहाँ पे बिलोंग करती है। जो मुंदारी ग्रुप भाषा है ना, ये मुंडा पीपल के थ्रू बोली जाती थी, मुंडा पीपल के थ्रू। तो उसी एरिया से यहाँ पर निकल कर आती है रेमो, इसी इसी लैंग्वेज का यहाँ पर बोंडा ट्राइब जो है वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब आते हैं डिवीजन की। तो बोंडा ट्राइब को, इस पर्टिकुलर ट्राइब को दो अलग अलग ग्रुप्स के अंदर बांटा गया है और वो जो बांटने का तरीका है वो बेसिकली इनके सेटलमेंट के बेसिस पर ही है। जो अपर बोंडा है ना, जो अपर बोंडा यहाँ पे देखने को मिलेंगे वो फॉरेस्ट में रह रहे हैं, लोअर बोंडाज यहाँ पर प्लेन एरियाज़ में रह रहे हैं। तो इस प्रकार से दो एरियाज़ में इनको डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई। ध्यान रखना, जो भी बातें बताई हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं ओडिशा के ट्राइब्स के बारे में, क्योंकि ये जो बोंडा ट्राइब है ये भी ओडिशा में पाई जाती है। तो ओडिशा की जब बात करते हैं तो ओडिशा के अंदर में टोटल सिक्सटी टू बासठ ट्राइबल कम्युनिटीज़ पाई जाती हैं। और एक सबसे बड़ा मतलब आप कह सकते हो ट्राइबल पॉपुलेशन में ओडिशा एक ऐसा राज्य है जहाँ पर अलग अलग प्रकार की, बहुत ज़्यादा अलग अलग प्रकार की ट्राइबल कम्युनिटीज़ पाई जाती हैं। अब उनमें थर्टीन पी वी टी जीज़ भी हैं। पी वी टी जीज़ क्या होते हैं अभी मैंने आपको बताया था, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप। तो थर्टीन जो ग्रुप हैं वो यहाँ पे देख पाओगे, इसमें बोंडा भी है, बिरहोर, फिर उसके बाद में चुकटिया, देन उसके बाद में भुंजिया, दिदई। तो इस प्रकार के अलग अलग जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, क्लियर हो गई। अब ओडिशा में भी जो अलग अलग राज्य हैं, खासकर आप देखोगे तो यहाँ पे कंधमाल, मयूरभंज, देन उसके बाद में सुंदरगढ़, देन यहाँ पर नाबरंगपुर, देन उसके बाद में कोरत सॉरी कोरापुट, देन उसके बाद में मलकांगरी, देन यहाँ पे रायगढ़। तो ये कुछ अलग अलग यहाँ पर एरियाज देखने को मिलेंगे जहाँ पर अलग अलग ट्राइबल कम्युनिटीज़ पाई जाती हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई, ये हमने उड़ीसा के बारे में डिस्कशन कर लिया। तो आप कहोगे सर इतना डिटेल में क्यों जा रहे हो, इतना याद रखना पड़ेगा क्या? बिल्कुल याद रखना है। कैसे याद रखोगे? रिविजन करके याद रखोगे, क्योंकि यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख सकते हो। UPSC ने पिछले साल में 2004 में आप देखोगे दो सवाल पूछे थे ट्राइब को लेकर। पहला सवाल यह है, in which one of the following places is the Shompen tribe found. यहाँ पे चार जगह के नाम दिए गए हैं और पूछ लिया गया कि शोम्पन ट्राइब कहाँ पे पाई जाती है, Nilgiri hills, Nicobar island, Spiti valley या फिर लक्षद्वीप आइलैंड। तो इसका सही उत्तर है निकोबार आइलैंड। उसी प्रकार से 2004 में एक और क्वेश्चन पूछा गया, अगेन ट्राइब को लेकर ही। क्या क्वेश्चन था कि कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसमें ओंगे ट्राइब रहती है, अंडमान निकोबार आइलैंड, दादर नगर हवेली, दमन एंड दीव या फिर लक्षद्वीप। तो इसका सही उत्तर आपको देखने को मिल जाएगा option number A, Andaman Nicobar island, ठीक है। तो मैंने आपको दिखाया ऐसे सवाल भी डायरेक्टली बने हुए हैं, ध्यान रखना। चलो आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट Editorial की तरफ। जो अगला Editorial है वो बात करता है leveraging voice technology to combat cyber fraud. क्या है मतलब, डिटेल से समझते हुए चलेंगे। चलिए जी स्टार्ट करते हैं।
देखो राइटर है यहाँ पर के जयंत मुराली साहब। ये बेसिकली जो आईसीडी आइडल विंग है ना, तो उसी के यहाँ पर एक डायरेक्टर जनरल है। तो वो चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, बस खाली मैंने नाम बता दिया है, थोड़ा सा यहाँ पर मतलब लिंक करने में और ज़्यादा आसानी हो जाती है, अच्छा लगता है, ठीक है। राइटर के बारे में मतलब राइटर कभी पूछा नहीं जाता है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे ये बोला गया कि जो बैंक हैं और साइबर फ्रॉड्स हैं इंडिया के अंदर में पिछले कुछ समय पर ये बढ़ते हुए नजर आए, ठीक है। तो बैंक के अंदर में जो साइबर फ्रॉड, साइबर फ्रॉड मतलब जो कंप्यूटर के माध्यम से अपराध हो रहा है ना, ये बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हुए हैं। आप देखोगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हमारे पास में एक डेटा है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो जो फ्रॉड्स हैं ना, ये इतने बढ़ चुके हैं जिसकी वजह से पिछले कुछ समय में, मतलब पिछले कुछ आप कह सकते हो कि सात सालों के अंदर में हमारे देश को सौ करोड़ रुपए का रोज़ नुकसान हो रहा है। तो ये हालात हो चुके हैं, इस प्रकार के फ्रॉड हो रहे हैं। साल 2021-22 के अंदर फ्रॉड्स की एक रिपोर्ट आई थी और साल 2021-22 की इस रिपोर्ट ने यह बताया कि इस साल में लगभग 23.69% ज़्यादा फ्रॉड हुए हैं जब इसको हम 2020-21 से कंपेयर करते हैं तो, यानी 2020-21 के कंपैरिजन में 2021-22 में ज़्यादा फ्रॉड हुए हैं। 2020-21 में लगभग 7000 के आसपास फ्रॉड हुए थे और इस बार लगभग 9000 से भी ज़्यादा फ्रॉड्स हुए हैं। अब ये जो फ्रॉड हो रहे हैं ना, इसके पीछे का मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न है सर यहाँ पर डिजिटल पेमेंट। जिस प्रकार से डिजिटलाइजेशन बढ़ा है, ये आप भी मानते हो, मैं भी मानता हूँ, हर कोई मानता है। जिस प्रकार से यहाँ पे डिजिटलाइजेशन बढ़ा है, हर चीज़ में डिजिटल पेमेंट हो गया, टेलीफोन बैंकिंग हो गई, पूरी बैंकिंग सर्विस ऑनलाइन पहुँच गई। जितना मामला ऑनलाइन हुआ है उतना ही साइबर फ्रॉड बढ़ रहा है, उतनी ही हैकिंग और उतनी इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर नजर आई हैं। तो ये जो फ्रॉड यहाँ पर तेज़ी से इंक्रीज़ हो रहा है ना, इसकी चक्कर में ढेर सारा नुकसान भी हो रहा है, हमारी इकोनॉमी को पूरी तरह से हिट कर रहा है, ठीक है। अब राइटर ये बोलते हैं कि हम इसका एक सोल्यूशन लेकर आए हैं। सोल्यूशन यहाँ पर क्या लेकर आए हैं? सोल्यूशन है यहाँ पर कि आपका एक प्रॉपरली वॉइस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। यानी कि मैं आपको समझाता हूँ, जैसे आप देखोगे आज के समय में जितने भी स्मार्टफोन्स हैं वहाँ पे बायोमेट्रिक सिक्योरिटी होती है। बायोमेट्रिक सिक्योरिटी का मतलब है आपका fingerprint, eye scanner, face scanner, ये सारी चीज़ें होती हैं, है ना। इनका यूज़ करके आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। लेकिन ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, जैसे आज के समय पर फिंगरप्रिंट, आई स्कैनर, ये जो चीज़ें चल रही हैं ना, ये इतनी पावरफुल नहीं है, बहुत वीक सिक्योरिटी, बहुत कमज़ोर सिक्योरिटी है। तो इसी चक्कर में यहाँ पर ये बोला गया, देखो कई बार ना डीप फेक्स बना लिए जाते हैं। आप अपने चेहरे का मतलब आप फेस स्कैन आता है ना, तो फेस स्कैन यहाँ पे लगा लिया, फेस स्कैन आपने लगाया तो आपका चेहरा देख के ही मोबाइल फ़ोन खुलता है। तो भैया आपके चेहरे की जगह डीप फेक क्रिएट किया जा सकता है, मतलब डिट्टो वैसे चेहरा क्रिएट करके उससे यहाँ पर ओपन किया जा सकता है। तो जो सिक्योरिटीज़ है ना, ये इतनी ज़्यादा पावरफुल सिक्योरिटी है नहीं, ये बात यहाँ पे बोली गई है। और जो बैंक हैं, बाकी सारे जो इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देखने को मिलते हैं, अगर इनको फ्रॉड कम करना है ना तो इस बायोमेट्रिक सिक्योरिटी को मजबूत करना होगा।
और यहाँ पे मजबूत करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, वॉइस बायोमेट्रिक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी आवाज़ का, ठीक है ना। अब यहाँ पर आवाज़ का मतलब है कि जैसे आप मेरी आवाज़ पहचानते हो, ठीक है ना, तो वैसे यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है वो आपकी आवाज़ पहचानेगी और वो आवाज़ पे ही वो चीज़ें ओपन होंगी, अनलॉक होंगी, वो बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो ये चीज़ थोड़ी सी ज़्यादा मैटर करेगी। आपका चेहरा कोई यहाँ पर बना के उसको यूज़ कर सकता है, बायोमेट्रिक सिक्योरिटी इतनी मजबूत है नहीं, लेकिन आवाज़ तो कोई नहीं बदल सकता ना, आपकी आवाज़ कोई दूसरा तो यहाँ पर बिल्कुल इस प्रकार की यूज़ नहीं कर सकता ना, तो वो चीज़ें यहाँ पर नज़र आएंगी। तो वॉइस बायोमेट्रिक्स का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाए, वो चीज़ यहाँ पर राइटर मेंशन करता है। तो ये जो टेक्नोलॉजीज़ लगातार ग्रो कर रही हैं ना, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ये है कि पर्सन की वॉइस, पर्सन की वॉइस को यहाँ पर एक आइडेंटिफिकेशन बनाया जाए और ये टेक्नोलॉजी क्या करेगी, एक वॉइस प्रिंट बना देगी, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होगा, एक वॉइस प्रिंट बनाने के बाद में यानी कि एक कलेक्शन हो जाएगा, आपके जो वॉइस है वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो जाएगी और फिर यहाँ पर उसी को कंपेयर किया जाएगा। कंपेयर करने के बाद में, है ना, अगर वॉइस मैच होती है टेक्नोलॉजी के साथ में तो फिर यहाँ पर सही है, नहीं होती है तो वो यहाँ पर ओपन ही नहीं होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर आपका काम नहीं हो पाएगा, आप ऐसा कह सकते हो। तो जो भी यहाँ पर फ्रॉडस्टर्स है ना, उनके लिए, मतलब फ्रॉड करने वाले जो काफ़ी सारे लोग हैं, वो इस प्रकार के हर कोई आवाज़ निकाल सकें ऐसा है नहीं, तो कहीं ना कहीं उनके लिए ख़तरनाक हो जाएगा इस बायोमेट्रिक के यूज़ को लेकर। तो बायोमेट्रिक का यूज़ करो, खासकर जो वॉइस बायोमेट्रिक है, अगर हम इसका यूज़ करते हैं ना, तो ये बाकी सारे बायोमेट्रिक से सस्ता भी है। जैसे बाकी आप फिंगर स्कैनर या फेस स्कैनर का इस्तेमाल करो तो वहाँ पे ढेर सारा पैसा लगता है, लेकिन वॉइस बायोमेट्रिक के अंदर में ज़्यादा पैसा खर्च होगा भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी आपको स्पेशल डिवाइस चाहिए ही नहीं होगा। ये बात यहाँ पर बताई जा रही है। तो आप देखोगे पिछले कुछ समय में जो बैंक्स हैं इन्होंने पासवर्ड के ऊपर ज़्यादा बिलीव किया कि भाई पासवर्ड होगा वो सही है, लेकिन पासवर्ड भी हमेशा सही, काफ़ी ज़्यादा वीक पासवर्ड आप कह सकते हो कि मतलब वीक सिक्योरिटी माना गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया गया है जो पासवर्ड है वो सबसे ज़्यादा वीक सिक्योरिटी के तौर पर देखा गया है। तो इसके लिए हमें वॉइस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहिए। तो वॉइस टेक्नोलॉजी से एक फ़ायदा ये भी होगा कि आपकी प्राइवेसी मेंटेन रहेगी, आपको कोई अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर ही नहीं करनी है, आपकी आवाज़ रहेगी वो, है ना, तो आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो भी आपके पास में रहेगा, कोई शेयर ही नहीं करना, आपकी आवाज़ ही आपकी पहचान है, आपकी आवाज़ से ही सारी चीज़ें ओपन होने वाली हैं, आपकी आवाज़ से ही आपका बैंक अकाउंट लिंक होने वाला है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की जा रही है। तो जो वॉइस मैट्रिक्स हैं इस प्रकार से हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को हेल्प कर सकती हैं, ठीक है। इवन यहाँ पे देखोगे फरवरी 2019 की बात है, जो HSBC bank है ये पहला बैंक बन चुका है हमारे देश का जिसने इस प्रकार का एक कदम उठाया भी है और इस प्रकार का यहाँ पर आप कह सकते हो वॉइस बायोमेट्रिक का इस्तेमाल किया है। और यहाँ पर एक्सपेक्टेशन यह है कि आने वाले समय में ये वॉइस बायोमेट्रिक का मार्केट बढ़ेगा। और अभी आप देखोगे जब इस बैंक ने यह चीज़ अपनाई ना, तो इससे फ्रॉड जो केसेस हैं वो लगातार 50% से कम हो गए। तो ये चीज़ें यहाँ पर साबित होती हुई नज़र आई हैं। एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि वॉइस टेक्नोलॉजी का जो मार्केट है ये 2026 तक 3.9 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच जाएगा, तो ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है आने वाले समय में।
ठीक है, तो वॉइस टेक्नोलॉजी क्या है समझ में आ गया। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है किस चीज़ के लिए, आपकी सुरक्षा के लिए, आपके डेटा की सुरक्षा के लिए। हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं पुलिस पुलिस के अंदर भी, भी। मतलब यह है कि देखो कोई क्रिमिनल है, है ना, उसका डेटा वगैरह यहाँ पर उसका जो वॉइस वगैरह वो सब स्टोर करके रखी जा सकती है। बाकी यहाँ पर जब स्टोर करने के रखने के बाद में जो पुलिस है उसी वॉइस का इस्तेमाल करके उस क्रिमिनल को ट्रैक भी कर सकती है, है ना। उस क्रिमिनल को वापस अगर कोई क्राइम करता है तो उसको यहाँ पर देखा जा सकता है। तो वो चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। तो पुलिस जो है ना वो इस आवाज़ का इस्तेमाल कर सकती है इन्वेस्टिगेशन को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए। तो वॉइस टेक्नोलॉजी हर जगह पर हमें हेल्प करती हुई नज़र आएगी। फिर उससे भी इम्पॉर्टेंट बात जो कि यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं कि अगर आप सोच रहे हो क्या ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होगी, तो ऐसा नहीं है। हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट तो जो पहले वाली इंपॉर्टेंट जो भी बायोमेट्रिक है वो भी नहीं है, है ना। एक्यूरेसी तो उसमें भी नहीं है, एक्यूरेसी इसमें भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक्यूरेसी इतनी है कि मतलब ये आपको बचा सकेगा। नाइन्टी परसेंट से के आसपास यहाँ पर एक्यूरेट एक्यूरेसी रेट देखने को मिल रहा है। उसके बाद में बताया गया, आपको एक सवाल होगा कि अगर आवाज़ ख़राब है तो, है ना, मान लो ज़ुकाम हो गया, आवाज़ ख़राब हो गई, है ना, गले में दर्द हो गया तो आवाज़ ख़राब हो गई, तो क्या होगा, तो तब भी आइडेंटिफाई कर पाएगा। ऐसा बोला जा रहा है ये तो टेक्नोलॉजी है तब भी आपकी आवाज़ को आइडेंटिफाई कर लेगी, ठीक है ना। ये इसका एक प्लस पॉइंट नज़र आता है। देन उसके बाद में और चीज़ मेंशन करी गई, यहाँ पर ये बोला गया कि जो ये वॉइस है ये अगेन ये ऐसे भी हेल्प करेगी, जो सरकार है वो इस वॉइस का इस्तेमाल कर सकती है अपने स्कीम के जो फ़ायदे प्रोवाइड करवाती है ना उसके तौर पर। जो लोगों का वॉइस डेटा है वो वॉइस डेटा कलेक्ट किया जा सकता है और जो सरकारी स्कीम्स हैं उन सरकारी स्कीम्स के माध्यम से जो भी यहाँ पर बेनिफिट्स डिसबर्स करने हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर उसी वॉइस के माध्यम से दी जा सकती हैं, ऐसा भी यहाँ पर बोला गया। तो अगेन यहाँ पर भी हम लोग इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। तो कहने का मतलब यह है कि ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसका हम इस्तेमाल करके कई सारे बेनिफिट्स को निकाल सकते हैं, फ्रॉड को कम कर सकते हैं और जो वीक सिक्योरिटी है उसका एक बहुत अच्छा उपाय यहाँ पर ये हो सकता है। आपकी क्या राय है, आप इसके बारे में मेंशन कर सकते हो। जो राइटर ने बोला है वो एज इट इज़ मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है, ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो आगे आते हैं। नाउ जो नेक्स्ट Editorial आपको यहाँ पर दिख रहा है वो है फ्रेंडली नेबर्स को लेकर। तो क्या है, आओ इसको यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। बोला यह जा रहा है कि इंडिया को मालदीव्स के साथ में अपने जो रिलेशन है उसको और ज़्यादा मजबूत कर लेने चाहिए। हमें वहाँ पर कोई भी पॉलिटिक्स में दिलचस्पी ना रख के मालदीव्स के साथ में रिलेशंस को मजबूत किया जाए, वो ज़्यादा मैटर करता है। देखो हुआ क्या, मालदीव्स रिसेंटली यहाँ पे न्यूज़ में बना हुआ है, ठीक है। तो न्यूज़ में इसलिए बना हुआ है क्योंकि जो मालदीव्स के पुराने प्रेसिडेंट हैं, पुराने प्रेसिडेंट अब्दुल्ला यामीन, ये व्यक्ति यहाँ पर बेसिकली अभी कुछ चार्जेस को, कुछ यहाँ पे अपराध इन्होंने किया है, घोटाले करे हैं, तो उन चार्जेस को ये फेस कर रहे हैं, ठीक है। अब इनका कहना यह है कि मैं रिलीज़ हो जाऊँगा तो 2023 का जो इलेक्शन है मैं वापस से लड़ूंगा। तो कहोगे इसमें क्या दिक्कत है? पता है, दिक्कत यह है कि जो अब्दुल्ला यामीन है ये इंडिया के खिलाफ है, एंटी इंडिया है।
और इन्हीं के समय में पता होगा मालदीव्स के अंदर में इंडिया आउट करके कैंपेन जो है वो स्टार्ट हो चुका था, भारत को मालदीव से निकाला जाए, इस प्रकार के कैंपेन यहाँ पर चलाए गए हैं पुराने वाले प्रेसिडेंट के माध्यम से। तो ये बोला गया इन प्रेसिडेंट का जो झुकाव है ना वो चाइना की साइड में बहुत ज़्यादा है, चाइना की तरफ बहुत ज़्यादा झुकाव है। चाइना इस चक्कर में इस इनका फ़ायदा भी उठा रहा था, लगातार यहाँ पर काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट मालदीव्स के अंदर चाइना ने उस समय पर कर दिया। तो मिस्टर यामीन चाहते हैं कि हम वापस से आएँ और वापस से आने के बाद में इलेक्शंस को दोबारा लड़ें और लड़ने के बाद में और इस इलेक्शन को जीते भी, ठीक है, एक नए प्रेसिडेंट बनकर आएँ। लेकिन यहाँ पर बोला गया कि यही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने बुरे हालात कर दिए थे इंडिया के साथ में, इनके समय पर जो रिलेशंस है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गए थे, जबकि इंडिया हमेशा से ही मालदीव्स का एक सपोर्टर बनकर रहा है। इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस लंबे समय से काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। जैसे आज के समय पर जो मालदीव्स के प्रेसिडेंट है ना वो लगातार भारत को सपोर्ट करते हैं, भारत उनको सपोर्ट करता है, तो रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं आज के समय में। लेकिन यहाँ पर जो यामीन साहब थे इनके समय पर रिलेशंस काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गए थे, ये चीज़ यहाँ पर मेंशन करी जा रही है इस पर्टिकुलर आर्टिकल में, ठीक है। बाकी यहाँ पर देखते हैं क्या होता है, इलेक्शंस लड़ेंगे, क्या होगा कैसे होगा, वो सब आगे की बात है। वहाँ की पॉलिटिक्स में हमें नहीं घुसना चाहिए, हमें डायरेक्टली यहाँ पर जो भी आता है उसके साथ में जो अपने टाइज़ हैं, जो अपने रिलेशंस हैं, उसको मजबूत करने के ऊपर थोड़ा जोर देना चाहिए। बात यहाँ पर इतनी ख़त्म है, ठीक है ना। ये आपको ज़्यादा हेल्प करेगा भी नहीं क्योंकि इस आर्टिकल में इतनी सी कहानी है। मैं आपको डायरेक्टली लेकर चलता हूँ जो आपके काम की चीज़ है, जो कि डायरेक्टली जीएस पेपर नंबर टू के अंदर पूछी जा सकती है, वो है इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस। या फिर आपने कोई भी इंटरनेशनल रिलेशन की किताब खरीदी हुई है तो उसमें भी यहाँ पे इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस मेंशन होंगे। तो मैं आपको डायरेक्टली उसके बारे में समझाने वाला हूँ कि आखिरकार क्या रिलेशंस हैं इन दोनों देशों के, कहाँ पर स्टैंड करते हैं इन दोनों के संबंध। अब इन रिलेशंस को समझने से पहले समझना होगा मालदीव्स आखिरकार मैप में कहाँ पर है। तो यहाँ पर जो छोटे छोटे आइलैंड्स हैं ना, इंडियन ओशन है यहाँ पर, ऊपर आपको हमारा महान भारत नजर आएगा, इधर श्रीलंका हो गया, इधर छोटे छोटे जो आइलैंड्स हैं ये बेसिकली मालदीव्स के आइलैंड हैं। तो यहाँ पर इंडियन ओशन में ही मालदीव्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। क्लियर हो गई बात, आगे आते हैं। आप दोनों के रिलेशंस के बारे में बात करेंगे तो मालदीव्स ना एक इंपॉर्टेंट एरिया है इंडियन ओशन के अंदर में। यहाँ से मालदीव्स के आसपास से ढेर सारा जो व्यापार है वो होता है। इवन यहाँ पर आप देखोगे भारत का व्यापार भी इस पर्टिकुलर एरिया से होता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि इंडिया और मालदीव्स दोनों ही ना अलग अलग ग्रुप के हिस्सा हैं। जैसे आप देखोगे सार्क एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप है, सार्क की फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation. यहाँ पर मालदीव्स जो है ना इसका मेंबर भी है। साथ ही साथ में एस ए एस ई सी यानी कि South Asia sub regional economic cooperation इसका मेंबर भी है। तो मतलब इंडिया मालदीव्स दोनों यहाँ पर इन दोनों ग्रुप्स के हिस्सा भी हैं, आप ऐसा देख पाओगे।
बाकी आप देखोगे कॉपरेशन की, इंडिया मालदीव्स के बीच में रिलेशन कैसे रहे, तो सिक्योरिटी के मामले में दोनों ही कंट्रीज़ ने काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेट भी किया है। आप ये देखोगे कि 1988 की बात है, 1988 के अंदर मालदीव्स के अंदर हालत काफ़ी ख़राब हो गए थे, एक तख्ता पलट हो गया था। उस समय पर वो प्रेसिडेंट हुआ करते थे, प्रेसिडेंट मामून अब्दुल गायूम, तो इनके खिलाफ तख्ता पलट हो गया वहाँ पर। तो उस तख्ता पलट को यहाँ पर रोका भारत ने, अपने नेवी वेसल्स, अपने जहाज़, अपने पैराट्रूपर सब कुछ भेज दिए थे और वहाँ पे हमने मालदीव्स के अंदर ऑपरेशन कैक्टस चलाया और ऑपरेशन कैक्टस चलाने के बाद में वहाँ पे सिचुएशन को नॉर्मल किया, ठीक है। फिर उसके बाद इंडिया मालदीव्स के बीच में आप देखोगे एक जॉइंट मिलिट्री अभ्यास होता है जिसको हम लोग एक्वेरिन के नाम से जानते हैं। किस नाम से? एक्वेरिन के नाम से, ध्यान रखना, आपसे पूछा जा सकता है। बाकी दोनों देशों के बीच में एक कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव भी होता है, ठीक है ना। कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की बात करें तो मतलब इसमें कुछ और कंट्रीज़ भी हैं, इसमें इंडिया, श्रीलंका, मालदीव्स और मॉरिशस, ये चार देश देखने को मिलेंगे। चारों के चारों यहाँ पर इंडियन ओशन के पास में ही है। जैसे इंडिया आपने देखा है, इंडिया के नीचे श्रीलंका हुआ, उसके नीचे यहाँ पे मालदीव्स, उसके बराबर है मॉरिशस। तो ये चारों देश आपस में ही हैं, मतलब आसपास ही आपको देखने को मिलेंगे। तो चारों मिलकर कैसे समुद्र में एक सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं, वहाँ पे सुरक्षा कर सकते हैं, उस चीज़ को लेकर एक पूरा का पूरा कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव जो है वो रखा जाता है, ठीक है ना। ये बात यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो मॉरिशस बेसिकली यहाँ पर इसका एक नया मेंबर के तौर पर देखने को मिलेगा और यहाँ पर काफ़ी सारी मीटिंग होती है, इन कंट्रीज़ के लीडर्स मिलकर बातचीत करते हैं कैसे हम अपने पूरे समुद्र को, क्योंकि इंडियन ओशन के अंदर ये चार मेजर कंट्री हैं, तो कैसे उस समुद्र को सुरक्षा दी जा सकती है उसको लेकर ये डिस्कशन करते हैं। बाकी दोनों देशों के बीच में डिजास्टर मैनेजमेंट की बात करें तो जो भी यहाँ पे आपदा आती है, जैसे 2004 में एक बहुत भयंकर सुनामी आई थी जिसके चक्कर में मालदीव्स के अंदर हालात जो है वो काफ़ी ख़राब हो गए थे, क्योंकि वो समुद्र के बीचों बीच है मालदीव्स। उसके अलावा आप देखोगे मालदीव्स में ड्रिंकिंग वाटर क्राइसिस आ गया था, जो पीने का पानी है वो वहाँ पे ख़त्म हो गया था। तो उस समय पर भी यहाँ पर इंडिया ने ही लगातार असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया, इंडिया ने यहाँ पर मालदीव्स को सपोर्ट किया, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे 1988 से लगातार भारत सपोर्ट करता हुआ आ रहा है। उसके बाद समय आता है कोविड नाइन्टीन का। साल 2020 में कोविड पूरी तरह से फैला, लॉकडाउन लग गए दुनिया भर में, है ना, व्यापार वगैरह सब कुछ बंद हो गया। तो उस समय पर भी मालदीव्स पहला देश बनता है जो कि भारत से जो भी असिस्टेंस होता है, जो भी सपोर्ट होता है, उसको रिसीव करता है। इंडिया ने अपने आसपास जो पड़ोसी देश हैं, हम सब हमने क्या करा, अपने पड़ोसी देशों को वैक्सीन बेची, बेचना गलत वर्ड होगा, भेजी, है ना, उनको यहाँ पर वैक्सीन्स को डिलीवर किया। तो आप देखोगे जो ये मालदीव्स है ना, यहाँ पे आप देखोगे मालदीव्स भी बेसिकली इसके अंदर कवर किया गया था और मालदीव्स यहाँ पे पहला बेनिफिशरी था। भारत ने एक इनिशिएटिव चलाया था जिसका नाम था इंडियाज़ वैक्सीन मैत्री इनिशिएटिव, और इस इनिशिएटिव के तहत जो भी हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं इनको हमने वैक्सीन्स पहुंचाई थी, जिसमें यहाँ पर मालदीव्स भी आता है, मालदीव्स को भी हमने प्रॉपरली वैक्सीन पहुंचाई थी, ठीक है। फिर सागर मिशन के तहत यहाँ पे मालदीव्स को जो इंपॉर्टेंट कमोडिटीज़ हैं, कुछ यहाँ पे खाने पीने का सामान वो भी यहाँ पर पहुँचाया गया था ताकि जो मालदीव्स है वो पेंडेमिक से लड़ सके, ठीक है।
फिर उसके बाद में आप देखोगे पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट की बात करें तो इसमें भी भारत सपोर्ट करता है। मालदीव के कई सारे जो स्टूडेंट्स हैं, कई सारे बच्चे जो हैं वो इंडिया आकर एजुकेशन को लेते हैं। कई सारे जो पेशेंट्स हैं, कई सारे मरीज़ जो हैं वो इंडिया में आकर हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को जो है वो अपना लेते हैं, तो वो चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे भी डेफिनेटली काफ़ी सारे फ़ायदे मिलते हैं। फिर बात आती है इकोनॉमिक कोऑपरेशन की। जो टूरिज़्म है ना, टूरिज़्म एक सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है मालदीवियन इकोनॉमी का। मालदीव की जितनी भी अर्थव्यवस्था है वो चलती है वहाँ के टूरिज़्म की वजह से। तो वहाँ पे कई कई सारे लोग जाते हैं, मतलब इंडियंस के लिए भी एक बहुत बढ़िया टूरिस्ट लोकेशन है। वहाँ पे हम लोग कई बहुत सारे लोग यहाँ पे इंडिया से जाते हैं मालदीव्स के अंदर में घूमने के लिए, जो कि मालदीव्स के लिए इकोनॉमी को जनरेट करने का काम भी करता है। तो यहाँ पर भी अगेन मालदीव को एक सपोर्ट मिल जाता है। तो आपको हो गए वाकई में रिलेशन तो दोनों देशों के काफ़ी अच्छे हैं, बट अगर हम बात करें तो कुछ चैलेंजेस भी हैं। पिछले कुछ समय में इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस ख़राब भी हुए हैं। जैसे मालदीव के अंदर पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी होना, वहाँ पर देखो कोई भी देश है अगर उसमें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, यानी कि वहाँ पे सरकार रुकी भी नहीं है, सरकार बार बार बदल रही है, चेंज हो रही है, पलट रही है, बहुत कुछ हो रहा है, तो वहाँ की जो सिचुएशन है ना वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होती नहीं है और उस देश के साथ में दूसरे देशों के जो रिलेशन है वो इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं। तो इंडिया की भी यही चिंता बात है क्योंकि वहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बनी हुई है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से कोई भी प्रॉपर टिकता नहीं, उससे बातचीत हो ही नहीं पाती है। फरवरी 2015 में आप देखोगे मालदीव्स के अपोजिशन लीडर मोहम्मद नशीम है ना, इसको अरेस्ट किया गया टेररिज्म के चार्जेस के ऊपर। तो मतलब लीडर तक भी यहाँ पे आतंकवाद में शामिल हैं, उनको अरेस्ट किया गया। ये हालात यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। दूसरा एक और प्रॉब्लम यहाँ पे मालदीव्स के अंदर देखने को मिली है, वो यहाँ पर यह है आ, कि पिछले कुछ समय में मालदीव के कई सारे जो लोग हैं ना, उन्होंने टेररिस्ट ग्रुप को ज्वाइन किया हुआ है। जैसे जो इस्लामिक स्टेट है इसको ज्वाइन किया है, पाकिस्तान बेस्ड मदरसाज हैं इसको यहाँ पे ज्वाइन किया है, जिहादिस्ट ग्रुप्स को यहाँ पे ज्वाइन किया है। तो मालदीव के कई सारे लोग, जो नंबर ऑफ मालदीवियंस है वो इन ग्रुप्स के अंदर इंक्रीज होता चले जा रहे हैं, जो कि इंडिया के लिए अगेन काफ़ी ज़्यादा खतरा है, है ना, क्योंकि ये इंडिया पाकिस्तान को एक पॉसिबिलिटी दे सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के जो आतंकवादी ग्रुप्स हैं उसमें ऐड हो रहे हैं, तो पाकिस्तान को यहाँ पर एक जगह मिल सकती है मालदीव्स के अंदर में, और फिर मालदीव से यहाँ पर वो कहीं ना कहीं भारत के लिए आप कह सकते हो खतरा पैदा कर सकता है, क्योंकि मालदीव जस्ट भारत के नीचे ही है। तो ये कहीं ना कहीं ढेर सारी चैलेंजेस भी नज़र आती हैं इन दोनों के रिलेशंस में। फिर उसके बाद में एक और बहुत बड़ा चैलेंज है, वो है चाइना का एंगल। चाइना पिछले कुछ समय से लगातार मालदीव्स के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट कर रहा है। चाइना ने आप देखोगे अपना इन्वेस्टमेंट लगातार बढ़ा दिया है। चाहे हम बात करें श्रीलंका की, तो श्रीलंका में आपको पता होगा, चलो मैं आपको बताता हूँ एक मेन पॉइंट, वो है यहाँ पर स्ट्रिंग ऑफ पर्ल। तो चाइना ने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल यानी कि एक पूरी तरह से मोतियों की जो माला है ना वो बिछा रखी है इंडिया के आसपास। कैसे समझते हैं, तो ये माला क्या है, इसको यहाँ पर देखना। चाइना ने क्या किया, इंडिया को चारों तरफ से घेर लिया। कैसे घेर लिया? तो यहाँ पर श्रीलंका के अंदर जो हम्बनतोता पोर्ट है, इस हम्बनतोता पोर्ट को यहाँ पे परचेज कर लिया, निन्यानवे साल के लिए लीज पर ले लिया। मालदीव्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दिया, यहाँ पर पोर्ट बना लिया। उसके बाद में पाकिस्तान में ये ग्वादर पोर्ट यहाँ पे चाइना ने बना लिया। तो यहाँ पे इस प्रकार से घेरा हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे म्यांमार के अंदर इस इस तरीके से यहाँ पे पोर्ट बना लिया। तो इस प्रकार से यहाँ पर इसने इंडिया को चारों तरफ से घेर रखा है। इसी को हम लोग स्ट्रिंग ऑफ पर्ल बोलते हैं। ये अपना चारों तरफ से इसने जाल बिछा रखा है। हालांकि अभी भारत ने इससे भी बड़ा गेम खेल रखा है। भारत ने यहाँ पर क्या बनाया है, है ना, वो मैंने बताया भी है, नेकलेस ऑफ डायमंड, ठीक है ना। तो वो यहाँ पर आप देखोगे इंडिया ने भी इस प्रकार से घेर रखा है, हमने भी कई सारी जगह पर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, वो मैं आपको कभी और बताऊंगा, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम लोग स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के ऊपर हैं, तो उस चीज़ को यहाँ पे हम समझते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे इसमें मालदीव्स भी आ जाता है। तो मालदीव्स के अंदर चाइना का ढेर सारा इन्वेस्टमेंट होना, कई सारे पॉलिटिकल लीडर्स मालदीव्स के अंदर ऐसे हैं जो कि चाइना को सपोर्ट करते हैं, तो वहाँ से भी यहाँ पे आप कह सकते हो चाइना का इंक्रीमेंट बढ़ना, तो ये कहीं ना कहीं भारत के लिए चैलेंज क्रिएट करता है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो ये था यहाँ पे इंडिया मालदीव्स के रिलेशंस, इसको अपने पास में लिख कर रख लेना। आगे आते हैं नेक्स्ट Editorial पर। ना जो अगला Editorial है हमारे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट वाले पेज पर है। यहाँ पे कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच में जो बॉर्डर विवाद है उसके बारे में चर्चा की गई है। पहले मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊंगा, फिर उसके बाद मैं आपको ये पूरा का पूरा जो विवाद है वो समझाऊंगा। ये जो आपको मैप दिख रहा है ना, यहाँ पर आपको ऊपर की साइड में महाराष्ट्र दिख रहा होगा और इधर यहाँ पर आपको कर्नाटका दिख रहा होगा। महाराष्ट्र और कर्नाटका एक लंबा चौड़ा बॉर्डर शेयर करते हैं, ये इनके बीच में यहाँ पर ये पूरा का पूरा बॉर्डर हो गया। तो यहीं पर इन दोनों के बॉर्डर पर ही एक जगह स्थित है जिसका नाम है बेलागवी। इसको महाराष्ट्र बेलगांव के नाम से भी जानता है। क्या? बेलगांव के नाम से। तो बेलगांव बोलूँ या बेलगावी बोलूँ तो मतलब समझ लेना इस वाले रीजन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो हुआ क्या है कि इस पर्टिकुलर एरिया को लेकर लड़ाई चल रही है। महाराष्ट्र बोलता है ये रीजन मुझे चाहिए। तो आज के समय पर ये कहाँ पर है? ये बेसिकली कर्नाटका में है, ठीक है ना। तो ये रीजन कर्नाटका को दे दिया गया था आज से कई साल पहले। तो कर्नाटका बोलता है देखो ये लॉज के हिसाब से, एक्ट के हिसाब से हमें दिया गया था, तो इस मामले को उठाना नहीं चाहिए, इससे बहुत ज़्यादा बवाल क्रिएट होगा, ठीक है ना। इससे अच्छा जैसे चल रहा है शांति से मामला निपटा दो। महाराष्ट्र बोलता है नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं चलेगा। यहाँ पे कई सारे ऐसे एरियाज़ आपको देखने को मिलेंगे, कई सारे गाँव ऐसे देखने को मिलेंगे जहाँ पर बहुत सारे लोग मराठी बोलते हैं। तो जब मराठी वो बोलते हैं, मराठी बोलने वाले ज़्यादा लोग हैं, तो ये रीजन कर्नाटका के पास कैसे जाएगा, ये रीजन हमें चाहिए। तो इस प्रकार से हमें महाराष्ट्र की डिमांड उठी हुई है। वैसे ही ऑफिशियली आप देखोगे तो यहाँ पे कर्नाटका को दिया गया ये रीजन, लेकिन महाराष्ट्र बोलता है जब मराठी बोलने वाले लोग हैं तो भाषा के आधार पर कई सारे राज्य बढ़ सकते हैं, तो इस ये वाला रीजन भी हमें चाहिए, बेलागावी महाराष्ट्र के अंदर आना चाहिए। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये डिस्प्यूट महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच में रहता है। चलो अब हम समझते हैं कि आखिरकार क्या है पूरा का पूरा बैकग्राउंड स्टेटस इसका।
तो बेलगावी बॉर्डर डिस्प्यूट, देखो यहाँ पर कई दशकों पुराना यहाँ पर ये डिस्प्यूट आपको देखने को मिलेगा दोनों राज्यों के बीच में, ठीक है। तो 1957 की बात है, 1957 में आप देखोगे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आता है, ठीक है ना। ये 1956 का एक्ट होता है, इसको हम लोग 1957 में ये बेसिकली न्यूज़ में देखने को मिलता है। तो इसके बेसिस पर, मतलब इसको इंप्लीमेंट करते हुए महाराष्ट्र डिमांड करता है कि भैया क्या होगा कि इस स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, क्योंकि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट क्या करता है, ये राज्यों को पूरी तरह से बांटने का काम करता है। तो इस एक्ट का इस्तेमाल करके महाराष्ट्र बोलता है कि हमें जो भी हमारा बॉर्डर है महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच में, इस बॉर्डर का रीएडजस्टमेंट किया जाए, इसको वापस से चेंज किया जाए। महाराष्ट्र इसकी ये डिमांड उठाता है, इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में भी है, ठीक है। तो महाराष्ट्र ने स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का section 21 clause 2 sub clause B यहाँ पर इन्वोक करते हुए बोला हमारी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से कि सर आप ये देखो कि जो ये रीजन है ना, इसमें मराठी बोलने वाले ज़्यादा लोग हैं और मराठी बोलने वाले लोग हैं तो महाराष्ट्र में होना चाहिए वो हिस्सा, वो कर्नाटका में क्यों है। तो इस प्रकार की बातें यहाँ पर महाराष्ट्र जो है सामने रख देता है और ये बातें बोलते वो क्लेम करता है कितना बड़ा एरिया, 2806 स्क्वायर माइल का एक बहुत बड़ा एरिया क्लेम करता है, जिसके अंदर 814 छोटे छोटे गांव हैं, 3 अर्बन सेटलमेंट्स हैं। तो वो सारे एरिया हैं, लगभग 6.7 लाख की पॉपुलेशन है। तो वो एरिया यहाँ पे महाराष्ट्र क्लेम करता है, बोलता है कि देखो ये रीजन जो है ना, ये मुंबई को दे दिया जाए, महाराष्ट्र को दे दिया जाए, ठीक है। कर्नाटका का क्या रिस्पॉन्स है, अभी कर्नाटका का क्या रिस्पॉन्स है मैं आपको इसके बारे में भी समझाऊंगा। तो महाराष्ट्र का क्लेम मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। कर्नाटका का यहाँ पर कहना यह है कि देखो भैया, आप ये देखोगे कि ये जो बंटवारा हुआ है ना, ये कहीं ना कहीं बंटवारा नहीं कहेंगे, बेसिकली जो ये जो बॉर्डर्स वगैरह बांटे गए हैं ना, ये पूरे के पूरे स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट के माध्यम से बांटे गए हैं। तो वो जब कानून के हिसाब से हुआ है ना, सब कुछ लॉज के हिसाब से हुआ है, तो वो फाइनल है। तो इसको आप बार बार क्यों उठा रहे हो, इसको बार बार उठा कर ये विवाद में ही क्रिएट होगा, इससे अच्छा जैसा चल रहा है मामला शांत रहने दो, ठीक है। हालांकि कई सारे कदम उठाए गए दोनों राज्यों के थ्रू इस वाले मामले को सुलझाने के लिए। आप देखोगे 1960 में, हाँ ये इतना पुराना मामला है, 1960 में आप देखोगे दोनों राज्यों ने मिलकर ये रेडी हो गए कि हम क्या करेंगे, 4 लोगों की कमेटी बनाएंगे, और 4 लोगों की कमेटी बनाई गई। 2 यहाँ पे महाराष्ट्र से थे इसमें और 2 यहाँ पे कर्नाटका के थे। अब दोनों ही यहाँ पे इन दोनों राज्यों के हैं, तो दोनों सब सब चारों के चारों भिड़ गए। कोई भी यहाँ पर जो इसका सोल्यूशन है वो निकल कर नहीं आया। हालांकि सोल्यूशन करने के लिए वो कमेटी बनाई गई थी, लेकिन वो कमेटी कोई भी उपाय नहीं दे पाई। ऐसे कई बार 1960 से लेकर 1980s के बीच में दोनों राज्यों के चीफ मिनिस्टर कई बार मिल चुके हैं, आपस में बैठकर बातचीत कर चुके हैं, लेकिन कोई भी सोल्यूशन अभी तक नहीं निकल कर आया है, कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। अब यहाँ पे हमारी केंद्र सरकार का क्या रोल होता है, हमारी केंद्र सरकार ने क्या करा, इस पूरे इशू को देखते हुए एक महाजन कमेटी को बना दिया। महाजन कमेटी कब बनाई गई थी, 1966 में बनाई गई थी, 1966 में। तो इस महाजन कमेटी का काम था इस पर्टिकुलर सिचुएशन को देखना और यहाँ पर इसका एक सोल्यूशन लेकर आना।
फिर क्या होता है, 1966 से लेकर 1967 एक साल लेती है कमेटी। एक साल लेने के बाद में सब कुछ एनालाइज करने के बाद में इसने रिकमेंडेशन ये दिया कि जो कुछ गांव हैं जैसे करवर में, हलियाल में, सुपर्णा तालुक में, यानी कर्नाटका के अंदर में कुछ ये एरिया है, वहाँ पर जो कुछ गांव है ना वो महाराष्ट्र को दे देने चाहिए, लेकिन जो बेलागवी है वो यहाँ पे सदर्न स्टेट में रहना चाहिए, है ना। लेकिन कुछ एरिया जो है वो महाराष्ट्र को देना चाहिए, ये इस कमेटी ने बताया। लेकिन क्या हुआ, फिर भी कोई बात यहाँ पर निकल कर नहीं आई, उस कमेटी की जो बात है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई। ये केस पहुँच जाता है सुप्रीम कोर्ट में। साल 2006 में सुप्रीम कोर्ट ने इस मैटर को देखते हुए ये बोला कि देखो भैया, लैंग्वेज के आधार पर अगर महाराष्ट्र इस पूरे एरिया को मांग रहा है तो वो ऐसा होना नहीं चाहिए, ठीक है ना। अगर आप लिंग्विस्टिक बेसिस पर मांग रहे हो तो कहीं ना कहीं भाषा के आधार पर कि मराठा मराठा ज़्यादा बोलते हैं, मराठी ज़्यादा बोलते हैं, इस वजह से ये एरिया दे दो, तो कहीं ना कहीं हमारे देश भर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। कई सारे ऐसे और भी सिचुएशन है तो वहाँ पर भी इस प्रकार की डिमांड उठ सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोल दी है कि भैया बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इस चक्कर में जो ये केस है ये अभी भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा है। बाकी आप देखोगे इसी प्रकार के कई और बॉर्डर जो विवाद हैं वो कई सारे राज्यों में देखने को मिलेंगे, जैसे असम मिजोरम में है, उड़ीसा के साथ में कई सारे बॉर्डर डिस्प्यूट हैं, तो कई बार अलग अलग राज्यों के साथ में देखने को मिल जाते हैं। क्या था मैटर, आई होप आप लोग यहाँ पर ये समझ गए होंगे क्या थी महाजन कमेटी। ये मैंने आपको महाजन कमेटी के बारे में बता दिया, इसका क्या रिकमेंडेशन था, बट ये इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। बाकी क्या सिचुएशन है, क्या डिस्प्यूट हो रहा है, कैसे लड़ाई चल रही है, ये सब कुछ हमने अभी के समय पर कवर कर लिया है, ठीक है ना। तो मैंने आपको to the point directly examination के पॉइंट ऑफ व्यू से जो कंटेंट है वो प्रोवाइड करवाया है, उसी को यहाँ पर लिखना है, उसी को यहाँ पर अपने पास में स्टोर करके रखना है। बाकी आप देखोगे नीचे एक और आर्टिकल है, ये हमारे काम का है नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हो। तो ये था ओवरऑल हमारा पूरा का पूरा Editorial Discussion. तो ये हमारे छोटे आर्टिकल्स, बड़े आर्टिकल्स, सब कुछ का जो कवरेज है वो हम लोगों ने कर लिया है। एक और छोटा सा आर्टिकल Editorial आप कह सकते हो देखने को मिलेगा, ये हमारे एग्जामिनेशन के लिए काम का नहीं है, बट मैं पढ़ चुका हूँ तो मैं आपको एक आइडिया दे दे, दे दूंगा इसके बारे में क्या है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है क्या इंडिया को तालिबान की पोजीशन को रिव्यू करना चाहिए। तो इसको लेकर ये बेसिकली दो राइटर है, इनका इंटरव्यू है ये, क्योंकि फ्राइडे में ये Editorial नहीं आता, ये इंटरव्यू आता है, इंटरव्यू काम का नहीं होता है। आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। अब मैं बैठा था, मैंने मजे मजे में पढ़ डाला, तो पढ़ने के बाद पता चलता है, देखो यह है कि तालिबान आज के समय पर क्या कर रहा है। तालिबान ने पिछले साल साल 2021 में अगस्त के महीने में पूरे अफगानिस्तान को कब्जा लिया था, तालिबान का कंट्रोल आ गया था पूरे अफगानिस्तान के ऊपर। उससे पहले लगातार 20 साल तक वहाँ पे सरकार चल रही थी जिसको यूएसए ने एस्टेब्लिश कर रखी थी। और उससे भी पहले 20 साल से पहले यानी कि 2001 से भी पहले तालिबान का ही शासन हुआ करता था। तो तालिबान का शासन 2001 से पहले हुआ करता था, 20 साल तक यहाँ पे यूएसए वहाँ पर बैठा पड़ा था। लेकिन क्या होता है, इन 20 साल बाद जैसे यूएसए बाहर निकलता है वहाँ से तालिबान वापस आ जाता है, वापस से पूरे अफगानिस्तान को कब्जा लेता है।
अब बात यहाँ पर यह निकल कर आती है कि जब इसने पिछले साल अफगानिस्तान को कब्जाया तो कब्जाते हुए ये बोला कि हम देखो लोगों के ऊपर ऐसा अत्याचार नहीं करेंगे जो हम 2001 से पहले क्या करते थे, क्योंकि 2001 से पहले यहाँ पर बेसिकली आप कह सकते हो ना पूरी तरह से आतंकवादियों वाले सारे काम किए जाते थे। हालांकि यहाँ पर अभी भी कई सारी जगह पर आपको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की तरह तालिबान देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पर जब इन्होंने पिछले साल कब्जाया तो ये बोला कि हम ऐसे अत्याचार नहीं करने वाले, सब कुछ छूट देंगे, सब कुछ अच्छे से काम करेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, धीरे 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 आप देखो कि ये वापस अपने रूप में आ चुके हैं। अपने रूप में आने का मतलब यह है कि इन्होंने देखो जो वीमेन होती हैं, गर्ल होती हैं, वहाँ से स्कूल से इन्होंने बैन कर दिया कि स्कूल में कोई वीमेन गर्ल नहीं जाएगी, जिम में नहीं जाएंगे, पब्लिक पार्क में नहीं जाएगी, एनजीओज़ में काम नहीं करेगी। तो वीमेन और गर्ल के ऊपर ढेर सारे रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर लगा दिए गए हैं। तो इंडिया को क्या करना चाहिए? देखो इंडिया ना लंबे समय से तालिबान को मतलब एज अ गवर्नमेंट मान नहीं रहा है। आप देखोगे तालिबान को हमने अभी तक रिकग्निशन नहीं दिया है। जो भी अफगानिस्तान को हमने सामान वगैरह भेजा है तो आपने वहाँ पर एक चीज़ देखी होगी, हमने ये लिखा था पीपल, ठीक है, मतलब पीपल ऑफ अफगानिस्तान, जो भी हम सामान दे रहे हैं वो भारत सरकार की साइड से पीपल ऑफ अफगानिस्तान के पास में जा रहा है, ना कि तालिबान गवर्नमेंट के पास में। तो हमने तालिबान को एज अ सरकार रिकग्निशन अभी तक दिया नहीं है, हम इस चीज़ को रिव्यू कर रहे हैं। तो बात यहाँ पर राइटर ये बोलता है कि देखो अब समय आ गया है कि तालिबान के साथ में बातचीत करनी चाहिए। हमने कई सारे प्रोजेक्ट्स वहाँ पे लगा रखे हैं, वो प्रोजेक्ट्स हमने जो है वो पूरे करने चाहिए, क्योंकि कई सारा कई पैसा बिलियन डॉलर्स हमारा वो पैसा वहाँ पे लगा पड़ा है, तो वो पैसा डूबना भी नहीं चाहिए, तो उस पैसे के ऊपर काम किया जाए। लेकिन हमें अफगानिस्तान के लोगों के लिए काम करना चाहिए, ना कि तालिबान के लिए, क्योंकि ये कभी भी बातों से पलट सकता है। जो अपना सगा पाकिस्तान का ना हुआ वो यहाँ पर किसी का नहीं हो सकता। तो वो चीज़ें भी यहाँ पे ये अपने इंटरव्यू के अंदर मेंशन करती हैं, ठीक है ना, क्योंकि पाकिस्तान का जब सगा नहीं हो पाया तो यहाँ पर ये इंडिया का कैसे होगा, और इंडिया के साथ में यहाँ पर रिलेशन कभी ऐसे हो नहीं पाएंगे, तो इनके ऊपर कभी भी विश्वास ना किया जाए। और उसके बाद में अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं जो गरीबी से भुखमरी से मर रहे हैं उनके लिए काम किया जाए। दूसरा, जो हमने कई सारे प्रोजेक्ट्स लगा रखे हैं उसकी वैल्यू को हम थोड़ा सा मेंटेन करके रखें, क्योंकि कई सारा पैसा हमारा जो है वहाँ पे खर्च हो चुका है उन प्रोजेक्ट्स के अंदर में, ठीक है। तो वो बात यहाँ पर बताई गई है कि किस किस प्रकार से हमें अफ़गानिस्तान को आज के समय पर हैंडल करना चाहिए। तो ये था हमारा ओवरऑल Editorial. आई होप आपको यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट ऑफ व्यू मिल चुका है, उस पॉइंट ऑफ व्यू के अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है। तो ये थे हमारे पूरा का पूरा डिस्कशन के अंदर में सारा का सारा कॉन्टेंट, पूरा न्यूज़पेपर आपने निचोड़ लिया है जो भी काम का था। बाकी यार काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर आप चेन्नई एडिशन का यूज़ करते हो, पता है दिल्ली एडिशन सुबह साढ़े पाँच तक नहीं आता है, तो चेन्नई एडिशन का इस्तेमाल कर लेते हैं। अब इसमें कोई डिफरेंस नहीं होता, फ्रंट पेज सेम होता है, Editorial सेम होते हैं, Editorial के बाद जो जितने ही पेज होते हैं वो सारे के सारे सेम होते हैं, बस खाली बीच में जो राज्य के पेज है, कोई दिल्ली की न्यूज़ आ जाती है, यहाँ पे तमिलनाडु की न्यूज़ आ जाती है, या कर्नाटका की या केरला की जो सदर्न स्टेट्स हैं उनकी न्यूज़ आ जाती है, बस ये डिफरेंस होता है, उसमें कोई ज़्यादा मैटर नहीं है। आप बेफिक्र रहें, आपका कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट छूटेगा नहीं, ठीक है ना।
नाउ चलते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स के सवाल की तरफ। तो प्रीलिम्स में आपसे यहाँ पर सवाल पूछा गया था कि भारतीय संविधान में जितने भी फंडामेंटल ड्यूटी हैं उनमें से जो यहाँ पर चार मेंशन करी गई हैं, इन चारों में से कौन सी एक ऐसी ड्यूटी है जो कि फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है। तो उसका सही उत्तर है option number A, to vote in public elections, ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है। तो इसके साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।